आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं capital budgeting के साथ। बहुत ही सिंपल और प्यारा सा चैप्टर है, बस बातें सुनते जाना, आपको जो जो बताई जाएंगी और आपको इतना मजा आएगा इस चैप्टर में कि पूछिए मत। देखिए capital budgeting का मकसद क्या है, क्यों हम इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं। तो इस चैप्टर को पढ़ने का होल सोल हमारा सिर्फ एक ही पर्पस है, that is to decide whether we should invest in a particular project और नॉट। इसको आप नोट कर लीजिएगा। अब सर इसको भी पढ़ना पड़ेगा, ये तो बड़ा सिंपल सा काम है। फॉर एग्जाम्पल सपोज एक बिजनेस स्टार्ट करना है, कोई प्रोजेक्ट हमें स्टार्ट करना है जिसमें स्टार्टिंग में दो लाख रुपए लगेंगे और एक लाख एक साल बाद हमें उसमें तीन लाख रुपए और लगाने पड़ेंगे। सपोज हमने कोई बिजनेस स्टार्ट करना है और जब बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो उसमें कितनी कैपिटल लगेगी, दो लाख रुपए। दो लाख से आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं और उसमें एक साल बाद आपको तीन लाख रुपए और लगाने पड़ेंगे और उससे आपको इनफ्लो जो मिलेंगे, जो आपको रेवेन्यू आएगा, आपका एस्टिमेट है कि ईयर वन में दो लाख रुपए आएंगे, ईयर टू में दो लाख रुपए आएंगे, ईयर थ्री में चार लाख रुपए आएंगे। ये आपके एस्टिमेट है। तो सर ये तो बड़ा सिंपल है, हमारे दो लाख और तीन लाख पाँच लाख रुपए जा रहे हैं और जबकि देखा जाए तो दो लाख, तीन लाख और चार लाख, चार तीन सात और दो, नौ लाख रुपए आ रहे हैं। तो नेट इनफ्लो तो चार लाख रुपए का पॉजिटिव है, सीधा सीधा जाके आप इन्वेस्ट कर दो। इसमें क्या आप पढ़ाई करवा रहे हो? अरे भैया ध्यान से सुनो, इतना आसान नहीं है। आपने ये जो कंपैरिजन किया, this is called as absolute comparison. आपने सीधा सीधा टोटल किया इनफ्लो का नौ लाख रुपए, आउटफ्लो का टोटल किया पांच लाख, बनिए की भाषा में बोला नौ लाख में से पांच लाख गए, चार लाख जेब में आ रहे, लगा दे पैसा। ये कहलाता है एब्सोल्यूट कंपैरिजन। अब यहां पर आगे बढ़ने से पहले आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि देखिए जब भी हम बोलते हैं कि स्टार्टिंग ऑफ बिजनेस में दो लाख रुपए लगेंगे तो उसको हम बोल सकते हैं टेक्निकल लैंग्वेज में कि जीरो पीरियड में दो लाख रुपए इन्वेस्ट होंगे, या वो वाई जीरो भी लिख सकता है। वाई जीरो या जीरो पीरियड एक ही मतलब है, जिसका मतलब है starting of business. At the end of year one को हम टेक्निकली रिप्रेजेंट करेंगे वाई वन से। समझ पाई बात? तो ये इनफ्लोज जो हैं ये आपको गिवन है एक तरह से Y one, Y two, Y three at the end of first year, second year and third year. तो ये आपने एब्सोल्यूट कंपैरिजन तो कर लिया, बड़ा सिंपल था, लेकिन एब्सोल्यूट कंपैरिजन करके बिजनेस डिसीजन नहीं लिए जाते। हमेशा आउटफ्लो ऑफ कैश को और इनफ्लो ऑफ कैश को कंपेयर किया जाता है रिलेटिव मैनर में to decide whether we should invest और नॉट। अब आप कहेंगे सर ये रिलेटिव मैनर क्या होता है?
एब्सोल्यूट मैनर तो क्लियर था कि जितना जा रहा है और जो आ रहा है दोनों को एडजस्ट कर दिया, नेट इनफ्लो आ गया। अब आप कह रहे हैं कि बिजनेस प्रोजेक्ट जो है उसमें आउटफ्लो और इनफ्लो को कंपेयर करना है रिलेटिव मैनर पे to decide whether we should invest और नॉट। तो ये रिलेटिव मैनर क्या है इसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं। उससे पहले आप सारा का सारा जो है एक बार नोट डाउन कर लीजिए। जो भी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये पूरा का पूरा आप एक बार नोट डाउन करिए फास्ट। तो चलिए अब आपको बताना है कि रिलेटिव मैनर होता क्या है। तो देखिए रिलेटिव मैनर में या रिलेटिव कंपैरिजन में हम कंपेयर करते हैं present value of inflows and outflow को। सर ये क्या है? Present value of inflow and outflow को कंपेयर करना। बड़े अगर सरल अक्षरों में बोलूं तो इसका मतलब है जो पैसा बाद में आएगा या जाएगा आज उसकी वैल्यू क्या है। है? सर क्या बोल गए आप, कुछ कुछ समझ में भी नहीं आया। वैसे आपकी बातें समझ में आती हैं, इसमें तो कुछ समझ में नहीं आया। बड़े आराम से पेशेंस होके सुनना है, सब कुछ समझ में आएगा। आप ये समझ लीजिए सबसे डिफिकल्ट चैप्टर Financial Management का उठाया है सबसे पहले, और आपको नेचर हमारा पता ही है। प्रेजेंट वैल्यू का मतलब होता है कि जो पैसा बाद में आएगा या जाएगा आज उसकी वैल्यू क्या है। फिर आपने बात रिपीट कर दी, समझाया क्या? व्हाट इज दिस? हमें कुछ भी समझ में नहीं आया। आपकी शक्ल ऐसी बन चुकी है ना, तो वो सब पता है, एडवांस में पता है। अब जैसे बोलूँगा वैसे समझना, 101% समझ में आएगा। लेट्स बी बनिया, बनिए की भाषा में आ जाओ, एक मिनट में समझ में आ जाएगा। भाई आज तुम्हारे पास 100 रुपये और ब्याज बट्टे का रेट चल रहा है मार्केट में 10%, तो एक साल बाद अगर तुम ये 100 रुपये इन्वेस्ट कर देते हो 10% से, तो एक साल बाद कितने हो जाएंगे सर? 110 रुपये हो जाएंगे, है ना? आ गए ना बनिया बनती हुई अपनी। 100 रुपये हैं, 10% का ब्याज है, तो 100 का 10% कितना होता है? 110। तो आपने कहा सर एक साल बाद ये पैसा जो है वो हो जाएगा 100 जमा 10, 110 रुपये। मैंने कहा फिर एक साल के लिए और इन्वेस्ट कर दो, ये 100 रुपये आपने लगाए थे, एक साल बाद कितने हो गए? 110 रुपये। फिर एक साल बाद ये पैसा कितना हो जाएगा? 121 रुपये। क्यों सर? अरे 110 रुपये तो हो ही गए थे, और अब 110 का 10% ब्याज और मिलेगा, कंपाउंडेड। इतना तो पढ़ के आ रहे हो भाई। 110 जमा 11 कितना हो गया? 121 रुपये। तो आफ्टर 2 इयर्स कितना हो गया? 121। फिर एक साल बाद कितना हो जाएगा? तो आपने कहा 121 प्लस 121 का दस परसेंट, तो 133.1। अब 121 पे इंटरेस्ट मिलेगा ना, तो आफ्टर थ्री इयर्स कितना हो गया, 133.1। भैया जो फास्ट फॉरवर्ड करके वीडियो देख रहे हैं ना, वो समझ लेना उन्हें एक पैसे का समझ में नहीं आएगा। यहाँ पे बड़े एकदम उल्टा पॉइंट सेवन फाइव पे ही देखो वीडियो, पहले ही बता रहा हूँ। अच्छा ऑप्शन नहीं होगा वो। तो आपके पास सौ रुपये थे, दस परसेंट ब्याज रेट है अगर, तो एक साल बाद एक सौ दस हो जाएगा, उसके एक साल बाद एक सौ इक्कीस, उसके एक साल बाद एक सौ तैंतीस पॉइंट एक। फॉर्मूला याद है, प्रिंसिपल वन प्लस आई की power n is equals to A, वही फॉर्मूला हमने यहाँ पर लगाया है। पहले साल के लिए वन प्लस पॉइंट वन की पावर वन एक सौ दस हो गया। दो साल बाद कितना हो जाएगा, उसके लिए वन प्लस पॉइंट वन की पावर टू एक सौ इक्कीस। तीन साल बाद कितना हो जाएगा, सौ प्लस पॉइंट वन की पावर थ्री, ये हो जाएगा वन थर्टी थ्री पॉइंट वन। ठीक है, अब ये तो सर हमें सारा समझ में आ गया, इसमें तो हमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, जो जो आपने समझाया वो हमें सब समझ में आ गया कि हम पे सौ रुपये हैं, दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, एक साल बाद इतना, दो साल बाद इतना, तीन साल बाद इतना। तो सौ रुपये ईयर वन बाद इतने हैं, ईयर टू बाद इतने हैं और ईयर थ्री बाद इतने हैं। सर क्यों पका रहे हो आप इतना? बेटा पका नहीं रहा, समझा रहा हूँ, ध्यान से समझो जरा। जो पैसा एक साल बाद एक सौ दस रुपये हो गया, जो पैसा दो साल बाद एक सौ इक्कीस रुपये हो गया, या तीन साल बाद एक सौ तैंतीस रुपये दस पैसे हो गया, हो गया या हो जाएगा, एक ही बात है। आज वो कितना है? आज है वो सौ रुपये। This is called as present value. आपको फ्यूचर में एक सौ दस मिलेंगे अगर आप एक साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं। आपको फ्यूचर में एक सौ इक्कीस रुपए मिलेंगे अगर आप दो साल में इन्वेस्ट करते हैं। फ्यूचर में आपको एक सौ तैंतीस रुपये दस पैसे मिलेंगे अगर आप तीन साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं। इस प्रकार की इंफॉर्मेशन वो आपको क्वेश्चन में देगा कि आज आप कुछ पैसा लगाते हैं, दो साल बाद वो एक सौ इक्कीस रुपये हो जाएगा। आज आप कुछ पैसा लगाते हैं, तीन साल बाद वो एक सौ तैंतीस रुपये दस पैसे हो जाएगा। तो बताइए आज आपने कितना पैसा लगाया? तो यहां तो आपको पता है कि आज आपने कितना पैसा लगाया, सौ रुपये। दिस सौ रुपये is called as present value. बहुत सिंपल। सपोज इंटरेस्ट रेट है दस percent, after one year you will get एक सौ दस रुपये। वो क्वेश्चन में पूछता है कि भैया प्रेजेंट वैल्यू क्या होगी। अगर आप एक सौ दस रुपये एक साल बाद आपको मिलेंगे और ब्याज रेट दस परसेंट था तो प्रेजेंट वैल्यू क्या होगी? तो प्रेजेंट वैल्यू का मतलब क्या है कि जो आपको फ्यूचर में मिलेगा एक सौ दस रुपये वो आज किसके बराबर है। आप देखिए यहाँ पे जो लिखा था, जो पैसा बाद में आएगा या जाएगा, यहाँ पर फ्यूचर में एक सौ दस रुपये मिलेंगे, आएगा का केस है। आज उसकी क्या वैल्यू है? आज उसकी वैल्यू है कितनी? सौ रुपये। ये सुनो बड़े देखो, ये वीडियो जिसने समझ लिया ना वो मास्टर बन जाएगा capital budgeting का, आपको बता रहा हूँ। इतनी मेहनत करिए इस वीडियो के ऊपर, आप समझो इस चीज को। तो फॉर्मूला बड़ा सिंपल है, पी वन प्लस आई की power is equals to A, ये आप बेसिक मैथ्स में सीख के आ रहे हैं। आपको एक साल बाद कितना मिलेगा? एक सौ दस रुपये। इंटरेस्ट रेट आपको पता है इंटर टेन परसेंट है तो पॉइंट वन लेंगे। कैसे आया टेन परसेंट को अगर टेन बाई हंड्रेड करें तो पॉइंट वन हो जाता है, वन प्लस पॉइंट वन। आप इसे सॉल्व करिए, ये इसके नीचे आया, कितना हो गया? सौ रुपये। केस टू, उसमें आपको दो साल बाद एक सौ इक्कीस रुपये मिल रहे हैं। अगर दो साल बाद एक सौ इक्कीस रुपये मिल रहे हैं, इंटरेस्ट रेट दस परसेंट है, तो आज प्रेजेंट वैल्यू क्या है? सेम वे फॉर्मूले में पुट किया, सॉल्व किया, आप देखेंगे सौ रुपये आएगा। Same way case three, after three years you are getting एक सौ तैंतीस रुपये दस पैसा, इंटरेस्ट रेट दस परसेंट है, तो आज प्रेजेंट वैल्यू क्या? सेम फॉर्मूले में यूज करिए, आंसर इज हंड्रेड। तो मोटा मोटा यहाँ तक जो आपको समझाना था, उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया। रिलेटिव कंपैरिजन में होता क्या है ये तो अभी नहीं समझाया आपको, आपको समझाया कि प्रेजेंट वैल्यू क्या होती है। अब प्रेजेंट वैल्यू समझेंगे तो समझ में आएगा रिलेटिव कंपैरिजन क्या होता है। प्रेजेंट वैल्यू क्या है कि जो पैसा बाद में आना है या जाना है व्हाटसोएवर, मैंने अभी आपको आने वाले केस बताए, आज उसकी क्या वैल्यू है। और सिंपल फॉर्मूला होता है, कुछ उसमें टेक्निकल नहीं है। जो आप P one plus I is equals to A पढ़ते हैं, इसमें ए जो होता है this is called as future value, मतलब जो पैसा फ्यूचर के अंदर मिलेगा, जो पैसा फ्यूचर में मिलेगा या जाएगा, ठीक है। और P क्या होती है इसमें? प्रेजेंट वैल्यू। कुछ भी एकदम टेक्निकल नहीं है, आप इस फॉर्मूले से अपना प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हैं। चलिए, तो in short can I say that P one plus I की power n is equals to A। तो P निकालने का, प्रेजेंट वैल्यू निकालने का फॉर्मूला है A divided by one plus I की पावर n। यस और नो? तो आप देखिए, to find present value we have one divided by one plus I की पावर n। अब आते हैं वापस, प्रेजेंट वैल्यू हमने सीख लिया क्या होता है। अब हमें रिलेटिव कंपैरिजन सीखना है। रिलेटिव कंपैरिजन क्या है कि जो इनफ्लो और आउटफ्लो है दोनों की प्रेजेंट वैल्यू निकालिए और कंपेयर करिए। अब ये क्या है सर, एक छोटे से क्वेश्चन से समझते हैं, और वो यही क्वेश्चन है जिसमें आपने एब्सोल्यूट कंपैरिजन किया था।
आपका बिजनेस स्टार्ट हुआ था जिसमें पहले साल दो लाख रुपए लगे और ईयर वन के एंड में तीन लाख रुपए, और इनफ्लो आपको year one, year two, year three में इतना इतना आया। एब्सोल्यूट कंपैरिजन किया तो आपने देखा चार लाख रुपए प्लस आ रहे। अब इसी का रिलेटिव कंपैरिजन करते हैं, बड़े ध्यान से देखिए। सपोज इंटरेस्ट रेट जो है वो दस परसेंट है, ये हमेशा क्वेश्चन में गिवन होगा, जिसको हम रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Required rate of return. अब बड़े आराम से रिलैक्स होके आपने इस चीज को समझना है जो आपको बताई जा रही है। देखिए बहुत सिंपल सा फॉर्मेट है जो अब आपको बताया जा रहा है, बड़े ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपने लिखा आउटफ्लोस, चार कॉलम बनाने हमेशा क्वेश्चन में, year, amount, PV factor, present value. ये क्या क्या है सर? बड़ा सिंपल है, शांति रखो। पहले साल जो देखो आपको यहां पर बताया था स्टार्टिंग ऑफ बिजनेस में दो लाख रुपए लगे, इसको हम वाई जीरो से, जीरो पीरियड से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो वही चीज यहां पर की है जीरो में, वाई जीरो कितना अमाउंट लगा? दो लाख रुपए, ठीक है। अभी पीवी फैक्टर क्या अभी आपको बताया नहीं, आप देख क्यों रहे हो उधर, मत देखो। फिर फर्स्ट ईयर एंड में आपने देखा कि हमारे कितने लाख रुपए लगे बेटा, तीन लाख रुपए लगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे तीन लाख लिख दिया वाई वन, ठीक है। अभी पीवी फैक्टर प्रेजेंट वैल्यू जो देखेगा पिटाई करूंगा उसकी। फिर इनफ्लो में ईयर वन में दो लाख आएंगे, ईयर टू में तीन लाख, ईयर थ्री में चार लाख। तो नीचे भी आपने ऐसे ही किया, इनफ्लोस ईयर वन टू थ्री कितना कितना अमाउंट आएगा, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, हाँ या ना, श्योर। अब बड़े आराम से एक एक चीज आपको सुननी और समझनी है। अभी पीवी फैक्टर पे आपको बिल्कुल भी ध्यान देने की जरूरत नहीं है। क्या है मुझे खुद नहीं आती, आपको क्या बताऊं। अभी इस वीडियो में मुझे पीवी फैक्टर नहीं आता, अगली वीडियो में आ जाएगा। अगर मुझे प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है और जो मैंने आपको फॉर्मूला सिखाया है उस हिसाब से अगर मैं चलूं, उस हिसाब से अगर मैं चलूं, इनफ्लो में आता हूं सबसे पहले ईयर वन, एक साल बाद दो लाख रुपए आएंगे, यस और नो। वन प्लस इंटरेस्ट रेट कितना लिया है दस परसेंट, तो पॉइंट वन की पावर वन, ये प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगी। इसको सॉल्व करते हैं, दो लाख डिवाइडेड बाय वन पॉइंट वन, करिए जरा एक बार आप कितना आता है, दो लाख डिवाइडेड बाय, अरे आजा भाई, वन पॉइंट वन। आप इसे सॉल्व करेंगे तो यू विल सी कि ये आ रहा है one eight one eight one एट, कुछ इसी तरह की फिगर आ रही है। यस और नो शो। इसके बाद अगर आप देखें कि ईयर टू में आपके कितने आ रहे हैं, तीन लाख रुपए। फॉर्मूला क्या है, ए तीन लाख रुपए आ रहे हैं आपके पास, वन प्लस आई की पावर एन, तो one plus I is point one. अब क्योंकि ईयर टू में आ रहे हैं तो एन जो है इस बार कितना हो जाएगा बेटा, टू हो जाएगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करें अगर तो तीन लाख डिवाइडेड बाय वन पॉइंट वन का स्क्वायर, दैट इज वन पॉइंट टू वन। तो ये आपका हो गया three lakh divided by one point two one comes out to be two four seven nine three three. ये इसकी प्रेजेंट वैल्यू आ गई, ये इसकी प्रेजेंट वैल्यू आ गई, हाँ या ना, फॉर्मूले के हिसाब से जो आपको सिखाया था। इसको अगर देखें तो चार लाख और वन पॉइंट वन की पावर थ्री, तो वन पॉइंट वन की पावर थ्री अगर आप सॉल्व करेंगे तो वन पॉइंट थ्री थ्री वन आ रहा होगा, और चार लाख को अगर आप डिवाइड करेंगे उससे तो वो आ रहा होगा three zero zero five two five. ये अभी आपने सब फॉर्मूले से किया है, फर्स्ट फॉर्मूला उस पर, सेकंड पे और थर्ड का फॉर्मूले से किया तो यही आ रहा है, यस और नो श्योर। अब सेम वे आप आउटफ्लो का करिए, यहाँ पर कितने हैं, तीन लाख रुपए, तो अगर आप तीन लाख को डिवाइड करें वन प्लस पॉइंट वन की पावर वन से, तो देखिए कितना आ रहा है, three lakh divided by one point one, this comes out to be two seven two seven two, two seven two two seven two, ठीक है। अरे सर क्या पढ़ा रहे हो आप और किस किस तरीके से पढ़ा रहे हो, अभी आप बस पाँच मिनट और झेलिए मेरे को, अब सब समझ में आने वाले, सारे राज खुलने वाले हैं एकदम। अच्छा देखिए, ईयर जीरो जो होता है ना, मतलब आज जीरो का मतलब क्या है, स्टार्टिंग एकदम। तो स्टार्टिंग के अंदर जो वैल्यू है वही उसकी प्रेजेंट वैल्यू। अरे भाई आज मेरे पास सौ रुपये हैं, आज अभी मेरे पास सौ रुपये हैं, तो उसकी आज वैल्यू क्या है, सौ रुपये ही तो है, हाँ या ना। तो जो ईयर जीरो होता है, जो अमाउंट होता है वही उसकी प्रेजेंट वैल्यू होती है, दो लाख। अच्छा तो ये थी प्रेजेंट वैल्यू। हाँ बेटा यहाँ क्या आई, दो लाख बहत्तर हज़ार दो सौ बहत्तर रुपये, two lakh seventy two thousand two seventy two. यहाँ देखो सर, यहाँ तो डिफरेंट आ रही है कुछ, यहाँ सेवन हंड्रेड है, यहाँ टू सेवेंटी टू है, ये क्यों है भी आपको बताऊंगा। देखिए लेकिन आसपास है या नहीं है, आसपास है सर। सेम वे यहाँ आपने निकाली थी one eight one eight one eight, ये देखो ये देखो आसपास है या नहीं, बस ये देखो आप। हाँ सर आसपास तो है, लेकिन अब आपने सॉलिड वाला कंफ्यूज कर दिया हमको, सॉलिड वाला कंफ्यूज कर दिया है। हाँ हमने क्या सीखा था, हम तो यही भूल गए। और निकम्मो देखो इधर ध्यान से, एकदम सिंप्लीफाई करके सामने रख दिया आपके, जो टेक्निकली इतना कॉम्प्लिकेटेड प्रेजेंटेशन रखी थी उस समय सिखानी ज़रूरी थी। वैसे यही फॉर्मूला था हमारा प्रेजेंट वैल्यू का, P is A one plus I की पावर एन। तो आपने पीवी ऑफ इनफ्लो निकाला, अमाउंट था दो लाख रुपए, उसको वन प्लस पॉइंट वन की पावर वन लिया क्योंकि ईयर वन था, ठीक है। दूसरा पेन ले लें एक बार, ईयर वन था, फिर ईयर टू था तीन लाख थे, तो तीन लाख वन प्लस पॉइंट वन की पावर टू ये अमाउंट आया। फिर वाई थ्री में फोर लाख था, तो फोर लाख वन पॉइंट वन की पावर थ्री, वन पॉइंट थ्री थ्री one से तो three zero zero five two five आया। ये आपकी प्रेजेंट वैल्यू आई। अब आप कहेंगे कि सर यहाँ पे तो आपकी प्रेजेंट वैल्यू आ रही है this, this and this, but आपने जो है यहाँ पे कुछ और लिख रखी है, थोड़ा सा डिफरेंस है उसमें, ज़्यादा तो नहीं दिख रहा, बट दो सौ, चार सौ, दो सौ, तीन सौ रुपये का डिफरेंस दिख रहा है हर वैल्यू में, ऐसा क्यों? उसके बारे में जवाब देंगे। फॉर्मूले से समझिए, आपको समझ में आया सब कुछ। फिर आउटफ्लो की पीवी निकालनी थी ईयर वन की तीन लाख रुपए, आपने यही फॉर्मूला लगाया तो ये आपकी आई कितनी, two seven two two seven two, ठीक है। और देखिए वाई जीरो में सिंपल है, आप फॉर्मूले से भी करेंगे ना, देखो वन प्लस आई की पावर एन होता है, एन क्या हो गया, number of year zero, one plus point one zero, और किसी भी पावर जीरो जो है वन होती है, ये बात आपको पता है, चाहे आप टेन की पावर जीरो ले इट विल बी वन, तो टू लाख बाय वन ये टू लाख, ये देखिए टू लाख ही आ रहा है। फॉर्मूले से आपको सारी बातें क्लियर है, यस और नो, कि फॉर्मूले से प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकलती है। अभी आप पीवी फैक्टर को भूल जाइए, ये जो नीले वाला पोर्शन है ये समझ में आ गया, हाँ या ना, श्योर। अब हमें एग्जाम में इतना बड़ा करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि अगर हम इस तरीके से एग्जाम में करने बैठेंगे तो हम कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस नहीं कर पाएंगे। उसका एक तरीका होता है यूजिंग द पीवी फैक्टर। अब ये पीवी फैक्टर किस तरीके से निकलेगा वो आपको हम समझाने जा रहा हूँ। उससे पहले आप ये सारा का सारा नोट डाउन करिएगा, कोई भी चीज छोड़िएगा मत। नोट डाउन इस समय आपको जितना स्क्रीन पर दिख रहा है पूरा का पूरा एज इट इज करना है, तभी आप ये पीवी फैक्टर का कॉन्सेप्ट समझ पाएंगे। फॉर्मूले से आपको सब कुछ समझ में आ गया कि प्रेजेंट वैल्यू निकालनी कैसे है, ये आपको समझ में आ गया। पीवी फैक्टर क्या है वो आपको सिखाया जाएगा। जस्ट उससे पहले आप ये स्क्रीन पे जितना है सब कुछ नोट डाउन करिए फास्ट।
हाँ जी, अपना चेहरा लेके आपके सामने हाजिर हैं आपको समझाने के लिए कि पीवी फैक्टर नाम की क्या बला है। देखो प्रेजेंट वैल्यू आपको निकालनी आ गई, फॉर्मूला समझ में आ गया, सब कुछ हो गया, लेकिन एग्जाम में आपको इतने बड़े तरीके से नहीं करना, बड़ा सिंपल सा तरीका होता है। क्या, बड़े ध्यान से देखना। कैलकुलेटर लो, लो भाई, देखो पीवी फैक्टर कैसे निकलता है, बड़ा सिंपल है। What you have to do, आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, टेन परसेंट है। तो देखो बड़े ध्यान से देखना, वन डिवाइड बाय वन पॉइंट वन, यही चीज one divided by one plus I, सीधा सा। तो one divide by one plus I, तो आई यहाँ पे टेन परसेंट है तो कितना हो गया पॉइंट वन। तो वन को आप डिवाइड करिए वन पॉइंट वन से, वन डिवाइड बाय वन पॉइंट वन और इक्वल टू प्रेस करिए, ठीक है। दोबारा बताऊं, चलो लास्ट टाइम, वन डिवाइड बाय वन पॉइंट वन और क्या करना है, इक्वल टू प्रेस करना है, ठीक है। इक्वल टू प्रेस करते ही जो आपके पास वैल्यू आपको दिख रही है, देखिए क्या है, point nine zero nine, three digits लेनी है बस, बहुत है, राउंड ऑफ करके चलना है। पॉइंट नाइन जीरो नाइन दिख रहा है, this is the PV factor of first year. कुछ नहीं करना, उसके बाद दोबारा से आप इक्वल टू प्रेस करिए, पॉइंट एट टू सिक्स आ गया, देखिए point eight two six, this is a PV factor of second year. फिर इक्वल टू प्रेस करिए, पॉइंट सेवन फाइव वन आ गया, this is the PV factor of third year. कोई इतनी लंबी चौड़ी कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। पीवी निकालने का बड़ा सिंपल सा तरीका, वन डिवाइडेड, कैलकुलेटर का शॉर्टकट है ये, one divided by one point one equal to करेंगे तो पीवी फैक्टर आ गया फर्स्ट ईयर का, फिर इक्वल टू करेंगे पीवी फैक्टर आ गया सेकंड ईयर का, फिर इक्वल टू करेंगे पीवी फैक्टर आ गया थर्ड ईयर का, ठीक है। ये आपको यहाँ लिखना है और इन दोनों को जब आप आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो सामने आपकी फिगर आएगी two lakh multiply by point nine zero nine, ये आ गया, three lakh multiply by point eight two six, four lakh multiply by point seven five one, ये। अब आप कहेंगे सर ये दोनों तो अलग अलग आ रहे हैं, देखिए हम राउंड ऑफ कर रहे हैं। आप देखिए वन डिवाइडेड बाय वन पॉइंट वन क्या आया था, point nine zero nine zero nine zero nine zero, कुछ इस तरीके का आ रहा था। हमने सिर्फ थ्री डिजिट लेनी है क्योंकि हमारे एग्जाम में सारे क्वेश्चन ही उसी तरीके से सॉल्व हैं। स्टडी मटेरियल आप कोई भी उठाएंगे थ्री डिजिट पे सॉल्व है। अगर आप पूरी उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं टू लाख से तो आप देखेंगे वही फिगर आ जाएगी जो आपकी आ रही थी वन एट वन एट वन एट। आप देखिए वन डिवाइड बाय वन पॉइंट वन जो भी आया उसको आप एज इट इज अगर टू लाख से मल्टीप्लाई करते हैं तो वही फिगर आ जाएगी जो यहाँ आपकी आ रही थी, ठीक है। लेकिन ये आपको ऐसे लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिंपली एग्जाम में कुछ इतना नहीं सोचना, आपको सीधे क्या निकालना है, पीवी फैक्टर निकालना है। पीवी फैक्टर कैसे निकलेगा कि 1 डिवाइडेड बाय 1 प्लस आई, आई यहाँ पे 10% है तो 0.1 हो गया, उसको आप 1 डिवाइड बाय 1.1 करेंगे, इक्वल टू करेंगे, फिर इक्वल टू दूसरे साल का, फिर इक्वल टू तीसरे साल का, फिर चौथे साल का, तो जितनी बार इक्वल टू दबाते जाएंगे उस साल का वो आता चला जाए। समझ में आई बात? और राउंड ऑफ हमें सिर्फ 3 डिजिट तक लेना है, बस इतना बात ध्यान रखिएगा। तो ये आपकी प्रेजेंट वैल्यू सीधी सीधी आ जाएगी। तो वो कोई फॉर्मूला एक बार समझने के लिए ज़रूरी है, बट अल्टीमेटली हमें निकालना किससे है, हमें निकालना है अपने पीवी फैक्टर से। समझ में आई बात? तो सिंपल ईयर लिखा, अमाउंट लिखा, पीवी फैक्टर निकाला, दोनों को इंटू किया, प्रेजेंट वैल्यू आ गई। सेम वे ईयर पे यहाँ पर आप देखिए 0 ईयर का पीवी फैक्टर हमेशा 1 होगा, ये बात ध्यान रखनी है। 1 का निकालना है, 1 डिवाइड बाय 1.1 सेम आएगा 0.909, दोनों को इंटू किया है, ये आ गया। तो ये आ गई यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू आउटफ्लो की और ये आ गई इनफ्लो की। समझ में आई बात? अब आप इनको कंपेयर करिए। इनफ्लो की प्रेजेंट वैल्यू है 7,30,000, आउटफ्लो की है चार लाख सत्ताईस हज़ार दो सात सौ रुपये, सॉरी 4,72,700 रुपीज़। तो इनको जब आप आपस में कंपेयर करेंगे, that is PV of inflow versus PV of outflow, this is present value of outflows and this is present value of inflows. तो जब आप इनको आपस में कंपेयर करेंगे तो वो आ जाएगी नेट प्रेजेंट वैल्यू। क्या होती है net present value? Net present value is basically the present value of inflows minus present value of outflows. समझ में आई बात? श्योर, इसे भी बाद में देखते हैं। तो समझ में आया आपको? फॉर्मूले से पहले हमने इससे देख लिया, फिर पीवी फैक्टर से देख लिया, रिकंसिलेशन बता दिया कि दोनों से आंसर सेम ही आने हैं, बट क्योंकि हम यहाँ से 3 डिजिट तक लेते हैं इसलिए थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो जितने क्वेश्चन आगे हम करेंगे प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए बड़े सिंपल तरीके से करेंगे। हमें क्या लेना है, पीवी फैक्टर, और कैसे निकलेगा वो, 1 डिवाइडेड बाय 1 प्लस आई। समझ में आया? फटाफट सारा नोट डाउन कर लीजिए और इसके बाद हमारी मेन डिस्कशन अब शुरू होती है। यहाँ तक आपका मैथमेटिक्स का बेसिक था जो हमने अपना कंप्लीट कर लिया। तो बच्चों नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या होती है? Present value of inflow minus present value of outflow, और वो कैसे निकलती है with the help of PV factor. आपने सारी की सारी चीज़ें जो हैं हमारे साथ सीख ली हैं, amount, PV factor, present value. और पीवी फैक्टर कैसे निकलेगा? 1 डिवाइडेड बाय 1 प्लस आई की पावर, बस 1 डिवाइड बाय 1 प्लस आई, ठीक है, स्टेप 1, और फिर जिस भी ईयर का निकालना है उतने इक्वल टू आप प्रेस करते रहिए, ठीक है।
अब अगर ये चीज़ पॉजिटिव आ रही है, PV of inflow minus PV of outflow, जैसे इस क्वेश्चन में आपने देखा पॉजिटिव आ रही है, तो फिर हम क्या करते हैं, गो अहेड प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करते हैं। इवन नील भी आ रही है तो भी हम इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन अगर नेगेटिव आ रही है, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो कम है, आउटफ्लो ज़्यादा है, तो हम इन्वेस्ट नहीं करते, ठीक है। अब आउटफ्लो जो है वो क्वेश्चन में आपको किस किस तरीके से गिवन होगा। जैसे यहाँ तो आपको बड़ा सिंपल गिवन था कि ये जो क्वेश्चन था स्टार्टिंग की बिजनेस की इतने लगे at the end of year one, question जो होंगे उसमें इतना सिंपल गिवन नहीं होगा, वो आपको बताएगा पैसा कहाँ लग रहा है। तो जहाँ जहाँ पैसा लग रहा है वो आउटफ्लो है। अब कहाँ कहाँ लग सकता है, हो सकता है आप कोई फिक्स्ड असेट में लगा रहे हो या बिजनेस की वर्किंग कैपिटल में। भाई बिजनेस में पैसा लगता कहाँ है, या तो फिक्स्ड असेट में लगता है या वर्किंग कैपिटल में लगता है। तो आउटफ्लो दो तरीके के हो सकते हैं, या तो इन्वेस्टमेंट इन फिक्स्ड असेट या वर्किंग कैपिटल। इनफ्लो, जिस भी प्रोजेक्ट में या जिस भी मशीन में आप पैसा लगा रहे हैं उससे इनफ्लो कैसे आ सकता है, या तो आपकी सेल्स बढ़ जाएगी या सेविंग्स इन एक्सपेंसेस, कि कोई खर्चा आपका पहले पंद्रह रुपये यूनिट होता था वो छः रुपये यूनिट होगा, तो पंद्रह से घट के अगर खर्चा छः रुपये आ गया तो नौ रुपये का फायदा है ना, तो वो फायदा भी एक तरह से क्या है, इनफ्लो। तो जो भी आप क्वेश्चन करेंगे उसमें आप देखेंगे कि आउटफ्लो आपको दो तरीके से गिवन होगा, या तो फिक्स्ड असेट में इन्वेस्टमेंट या वर्किंग कैपिटल में। वर्किंग कैपिटल क्या होती है, जो डे टू डे ऑपरेशन के लिए चाहिए होती है। इनफ्लो जो होगा क्वेश्चन में आप देखेंगे दो तरीके से होगा, या तो सेल्स आपकी बढ़ रही होगी, सेल्स का डेटा गिवन होगा, या कोई सेविंग्स आपकी हो रही होगी एक्सपेंसेस में। तो ये थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है, इसको एक बार आप सारा का सारा नोट डाउन करिए फास्ट। इसके बाद हम पूरा का पूरा कंप्यूटेशन ऑफ इनफ्लो जो है वो निकालना सीखेंगे, लेकिन उससे पहले आप एक बार ये सारा नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। तो जो आपका नेट प्रेजेंट वैल्यू है वही आपके लिए एक तरह से क्या है, रिलेटिव कंपैरिजन। एब्सोल्यूट में क्या था, सीधे सीधे इनफ्लो माइनस आउटफ्लो कर दिया, लेकिन इसमें आप पहले प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं यूजिंग पीवी फैक्टर, और फिर जब उनको माइनस करते हैं और जो फिर वैल्यू आती है that is called as relative comparison. और बिजनेसमैन हमेशा रिलेटिव कंपैरिजन करता है, ना कि एब्सोल्यूट कंपैरिजन। चलिए आगे बात करते हैं हम। देखिए कंप्यूटेशन ऑफ इनफ्लो, या तो इनफ्लो सीधे सीधे क्वेश्चन में गिवन होंगे, और गिवन है तो ये आपकी बहुत अच्छी किस्मत है। जैसा कि अभी आपने देखा जो आपको एग्जांपल दिया था उसमें सीधे सीधे इनफ्लो आपको गिवन थे, आप डायरेक्टली कंप्यूट करेंगे उस केस में प्रेजेंट वैल्यू और क्वेश्चन हो जाएगा। लेकिन अगर लेंदी क्वेश्चन है, बारह नंबर का क्वेश्चन है, वो इनफ्लो कभी स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं बताएगा, आपको कैलकुलेट करने पड़ेंगे और फिर आप प्रेजेंट वैल्यू निकाल पाएंगे। अब निकलेंगे कैसे भाई, बड़ा सिंपल है। जो भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उस इन्वेस्टमेंट की वजह से जो भी आपकी सेल्स बढ़ेगी, जितने भी साल वो बोले, पहले साल इतनी, दूसरे साल इतनी, तीसरे साल, चौथे साल, तीन साल मैंने यहाँ पे लिया, जो भी आपकी सेल्स होगी उस इन्वेस्टमेंट की वजह से, उस प्रोजेक्ट की वजह से, माइनस जो भी आपके खर्चे होंगे। अब ये क्या सर खर्चे होंगे? अरे भाई सपोज आप कोई प्रोडक्ट बनाना शुरू करोगे वो पंद्रह रुपए का बिकेगा, और एक यूनिट बनाने पे नौ रुपये का खर्चा आएगा, तो आपको तो इन शॉर्ट छः रुपये बचेंगे ना। तो सेल्स माइनस एक्सपेंसेस, सेल्स कौन सी, due to such investment, expenses due to such, और हर तरह के एक्सपेंस लेने हैं, चाहे वेरिएबल हो चाहे फिक्स्ड हो, इंक्लूडिंग डेप्रिसिएशन। जो डेप्रिसिएशन है फिक्स्ड एसेट का वो भी लेना है, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका अर्निंग बिफोर टैक्स। फिर जो भी टैक्स रेट क्वेश्चन में गिवन है वो आप टैक्स पे करेंगे, तो ये आ जाएगा अर्निंग आफ्टर टैक्स। अब बड़े ध्यान से देखिए, अभी एक क्वेश्चन भी करेंगे इसके ऊपर, देखिए है, पहले आप फॉर्मेट समझिए। Sales minus expenses, earning before tax, उसमें से आपने क्या माइनस करना है, टैक्स। ये फॉर्मेट आपने पहले भी किया हुआ है, बड़ा कॉमन फॉर्मेट है ये, रेशियो एनालिसिस में भी पहले कभी किया है। इसमें दोबारा से डेप्रिसिएशन ऐड करना है, ये क्या है, this is the most technical point, बड़े ध्यान से इस चीज को आपने समझना है। देखिए आप लोग टैक्स पढ़ के आ चुके हैं, आपको पता है कि डेप्रिसिएशन जो है वो एक एक्सपेंस होता है जिससे आपको टैक्स बेनिफिट मिलता है। क्यों? क्योंकि अगर आप डेप्रिसिएशन को एक्सपेंस दिखाएंगे पी एंड एल के अंदर तो आपकी जो इनकम है वो कम आएगी, और इनकम कम आएगी तो आपको टैक्स कम देना पड़ेगा। यस और नो? तो आपने उसे माइनस किया यहाँ पर और आपका टैक्स लायबिलिटी निकाल लिया, अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया। लेकिन डेप्रिसिएशन जो है वो एक नॉन कैश एक्सपेंस है, नॉन कैश एक्सपेंस, कोई रियल आउटफ्लो थोड़ी ना हुआ है भाई, ये तो आपको भी पता है डेप्रिसिएशन जो है वो एक नॉन कैश एक्सपेंस है। तो हम क्या करते हैं, डेप्रिसिएशन को पहले यहाँ पे माइनस करते हैं एक्सपेंसेस में ताकि हम टैक्स बेनिफिट ले सकें, और फिर बाद में उसे ऐड करते हैं क्योंकि उसकी वजह से कोई रियल फ्लो ऑफ कैश तो हुआ नहीं, वो तो हमने सिर्फ इसलिए लिया था ताकि हमारी इनकम कमाए, इनकम कमाए तो हमारी टैक्स कम बने। तो इसीलिए हम डेप्रिसिएशन को बाद में अलग से ऐड करते हैं क्योंकि हम क्या निकाल रहे होते हैं, अपने इनफ्लो, कि हमारे उस प्रोजेक्ट से इनफ्लो कितना होने वाला है, पैसा कितना आने वाला है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए सपोज आपको कुछ डेटा गिवन है, सेल्स होगी ईयर वन में दस हज़ार यूनिट्स, ईयर टू में ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स और ईयर थ्री में होगी forty thousand units. Sales price per unit जो है बेटा वो दस रुपये है, रॉ मटेरियल लगेगा छः रुपये per unit, fixed expenses excluding of depreciation है बीस हज़ार, डेप्रिसिएशन जो है पंद्रह हज़ार है, टैक्स रेट है तीस percent, compute present value of inflows at the rate of तीस परसेंट। इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में छः नंबर का आता है, ध्यान से देखिए। बहुत सिंपल। पहले साल कितनी यूनिट्स बिक रही हैं, दस हज़ार यूनिट्स, एक का सेल्स प्राइस कितना है, दस रुपये, तो दस हज़ार इंटू दस, सेल्स वैल्यू कितनी आ गई, एक लाख। फिर ईयर टू में बीस हज़ार यूनिट्स हैं, बीस हज़ार इंटू दस कितना हो गया, दो लाख। ईयर थ्री में है फोर्टी थाउजेंड यूनिट्स, तो फोर्टी थाउजेंड इंटू दस, तो रेवेन्यू कितना हो गया, चार लाख। इसमें तो कोई डाउट नहीं है। फिर सारे एक्सपेंसेस आपको माइनस करने हैं, ऑल टाइप्स ऑफ एक्सपेंसेस, यही लिखा है ना यहाँ पे, यस और नो। तो देखिए रॉ मटेरियल है छः रुपये पर यूनिट, तो दस हज़ार इंटू छः कितना हो गया, साठ हज़ार। बीस हज़ार इंटू छः कितना हो गया, एक लाख बीस हज़ार। और चालीस हज़ार इंटू छः कितना हो गया, दो लाख चालीस हज़ार। तो सेल्स माइनस रॉ मटेरियल जब आपने किया सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट, तो ये आ गया क्या, कंट्रीब्यूशन। भाई सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करते हैं तो कंट्रीब्यूशन आता है, ये बात तो आपको पता है। तो एक लाख में से साठ हज़ार गया चालीस, ये अस्सी और ये आपका एक लाख साठ हज़ार, ठीक है। ये कॉस्टिंग में पढ़ाया हुआ है, sales minus variable cost is equals to contribution. बिना कॉस्टिंग के एफएम मत देख लेना। अब फिक्स्ड एक्सपेंसेस हर साल है बीस हज़ार, that will remain same irrespective of level of output. देखिए हमें सारे एक्सपेंसेस माइनस करने हैं, चाहे वो फिक्स्ड हो, चाहे वो वेरिएबल हो, चाहे कैश हो, चाहे नॉन कैश हो, ठीक है। तो ये आपने माइनस किया फिक्स्ड एक्सपेंस। फिर डेप्रिसिएशन था हर साल पंद्रह हज़ार, depreciation is also an expense, आप माइनस करेंगे तो ये आ गया अर्निंग बिफोर टैक्स। चालीस में से तीस हज़ार गए दस हज़ार, अस्सी हज़ार में से तीस हज़ार गए पचास हज़ार, एक साठ में से तीस गए एक तीस, अर्निंग बिफोर टैक्स। अब टैक्स रेट है तीस परसेंट, तो जो भी आपकी कमाई आई यहाँ कितनी आई दस हज़ार रुपये, उसका तीस परसेंट कितना होता है तीन हज़ार रुपये आप टैक्स देंगे। फिर यहाँ पचास हज़ार का तीस परसेंट पंद्रह हज़ार और एक तीस का तीस परसेंट थर्टी नाइन थाउजेंड, ये आपका तीस परसेंट से टैक्स चला गया। तो ये आ गया अर्निंग आफ्टर टैक्स, दस हज़ार में से तीन हज़ार गया सात हज़ार, पचास में से पंद्रह गया थर्टी फाइव थाउजेंड और ये नाइन्टी वन थाउजेंड। यहाँ तक तो कोई क्लियर दिक्कत ही नहीं होगी, हाँ या ना, क्लियर है यहाँ तक। अब ये डेप्रिसिएशन ऐड क्यों हो रहा है? अरे बेटा समझ इस चीज को, डेप्रिसिएशन एक नॉन कैश एक्सपेंस है और हम क्या निकाल रहे हैं, इनफ्लो। तो सर आप माइनस क्यों, पहले माइनस करते हो फिर प्लस करते हो, कुछ मत करते ना, नॉन कैश एक्सपेंस है बेटा। माइनस इसलिए किया ना, चलिए माइनस नहीं करता दस हजार तो होता क्या, समझ, चालीस हजार है, बीस हजार माइनस, तो यहाँ कितना बचता बीस हजार, तो फिर टैक्स कितना बनता, tax at the rate of तीस परसेंट, छः हजार का टैक्स बनता, और अभी कितना बन रहा है तीन हजार। टैक्स बेनिफिट लेने के लिए कि टैक्स कम देना पड़े, इसीलिए पहले डेप्रिसिएशन माइनस करते हैं ताकि टैक्स बेनिफिट मिल जाए, और फिर उसे ऐड कर देते हैं। क्यों? क्योंकि उतना हमारा कैश तो गया ही नहीं था, और हम क्या निकाल रहे हैं, इनफ्लोज निकाल रहे हैं। अच्छा सर आपने कहा समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी सर डेप्रिसिएशन एक्सपेंस तो होता है। अरे बेटा डेप्रिसिएशन आता कहाँ से? It's a cost of fixed asset.
यस और no? Cost of fixed asset का ही तो एक पार्ट होता है, और वो हम अलग से आउटफ्लो में अपना ट्रीट करते ही हैं। आउटफ्लो में आप क्या निकालते हो कि क्या आपके फिक्स्ड असेट में पैसे लगे, वही तो आउटफ्लो है। तो जब हमने कॉस्ट ऑफ फिक्स्ड असेट को अपने आउटफ्लो में दिखा दिया तो हमें डेप्रिसिएशन तो यहाँ पे इनफ्लोज में एक्सपेंस दिखाने की जरूरत ही नहीं है। आपके मन में जो डाउट आ रहा है वो यही आ रहा है कि सर जब हम पी एंड एल बनाते हैं तो डेप्रिसिएशन तो एक्सपेंस होता ही होता है और उसके बाद प्रॉफिट निकालते हैं। तो ठीक है, आपने यहाँ माइनस किया, फिर प्लस क्यों किया? आप प्रॉफिट क्यों नहीं ले रहे, आप इनफ्लो क्यों ले रहे हो? या आपके मन में डाउट आना चाहिए। नहीं आ रहा तो आप पढ़ाई नहीं कर रहे, आप रट रहे हैं। तो मेरे बेटे ध्यान से सुन, डेप्रिसिएशन जो है वो किसका पार्ट है? कॉस्ट ऑफ फिक्स्ड असेट का। और फिक्स्ड असेट की जो कॉस्ट है वो हम किस में दिखाएंगे? आउटफ्लो में। तो इसीलिए क्योंकि हम कॉस्ट ऑफ फिक्स्ड असेट यहाँ सेपरेटली आउटफ्लो में लेते हैं, इसलिए हमें यहाँ डेप्रिसिएशन दिखाने की जरूरत नहीं होती। बट फिर भी हम दिखा रहे हैं to take the tax benefit. और क्योंकि हमने दिखा दिया, क्योंकि हमने दिखा दिया to take the tax benefit, जो कि चीज हमें नहीं दिखानी थी, इसीलिए बाद में उसे सेपरेटली एड बैक करना पड़ा। आप ये वाला पार्ट बेशक दो बार सुनिए, जो अभी थोड़ी आपको यहाँ पे डेप्रिसिएशन की रीजनिंग दी है, सुनिए, देखिए, स्किप मत करिए। काम तो आपका इसमें भी चल जाएगा कि ठीक है एक बार डेप्रिसिएशन माइनस करना है और एंड में ऐड करना है, लेकिन क्यों आपको समझ में आना चाहिए, तभी आपका भला होगा। दो बार सुनिए, तीन बार सुनिए, आपको समझ में आएगा। इससे बेस्ट एक्सप्लेनेशन आपको नहीं दी जा सकती। This is the main reason कि क्यों हम डेप्रिसिएशन माइनस करते हैं और फिर एंड में प्लस करते हैं और आपका इनफ्लो आता है। तो यही आपका फॉर्मेट था, सेल्स सारे एक्सपेंस माइनस करने, ईबीटी फिर टैक्स और एंड में डेप्रिसिएशन ऐड करना है ताकि इनफ्लो आ जाए। ठीक है, इनफ्लो आ गया। अब पीवी ऑफ इनफ्लो निकालना है दस परसेंट से हमें, तो इनफ्लो ये आ गए आपके। अब आपको प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है, ईयर वन टू थ्री इनफ्लोज जो भी आपके आए seventeen thousand, forty five thousand, one lakh one thousand. PV factor लेंगे कैसे, one divide by one plus point one. ठीक है, तो पहला पॉइंट नाइन जीरो नाइन आएगा, फिर eight two six, point seven five one, फिर ये दोनों को इंटू करेंगे तो आपकी प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगी। This is present value of inflows. ठीक है, कई बार कुछ बच्चों के कैलकुलेटर्स काम नहीं करते, वो वन डिवाइड बाय वन पॉइंट वन एक बार इक्वल टू प्रेस करते हैं तो पॉइंट नाइन जीरो नाइन आता है, दोबारा इक्वल टू प्रेस करते हैं तब भी उनका सेम आ रहा होता है, तो फिर उनके कैलकुलेटर की सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है ये, उनको उसके लिए दूसरा कैलकुलेटर लेना पड़ेगा। कुछ कैलकुलेटर में सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम होती है, ये समझ में आई बात। तो ये इसी के साथ आपको समझ में आया कि इनफ्लोज या तो गिवन होंगे, नहीं गिवन तो कैसे हमें निकालने हैं, क्या उसका तरीका। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, जिसने ये समझ ली उसका capital budgeting फिफ्टी परसेंट खत्म होता है।
चलिए एक नई चीज सीखते हैं। In case inflow of all the years are same, suppose inflow year one से लेके ईयर फाइव तक हर साल होगा पचास पचास हज़ार रुपये और रिक्वायर्ड रेट है हमारा टेन परसेंट। तो एक तरीका जो आपने सीखा है वो ये कि ईयर वन टू थ्री फोर फाइव हर साल पचास पचास हज़ार का इनफ्लो है। हर साल का आप पीवी फैक्टर लिख दीजिए। कैसे? आ, याद है, वन डिवाइडेड बाय वन पॉइंट, अरे चल भाई, one divide by one point one, point nine zero nine, फिर इक्वल टू प्रेस किया पॉइंट एट टू सिक्स, फिर पॉइंट सेवन फाइव वन, फिर पॉइंट सिक्स एट थ्री, फिर पॉइंट सिक्स टू, ये सब आपने लिख दिया और प्रेजेंट वैल्यू निकाल ली। ठीक है, एक तरीका दूसरा भी होता है, अगर हर साल का इनफ्लो सेम है तो ही ये तरीका लगेगा। वो क्या है, और inflow multiply by sum of PV factor, what exactly it is. देखिए इसके लिए एक बड़े ध्यान से देखिएगा, वन डिवाइड बाय वन पॉइंट वन, ठीक है, वन डिवाइड बाय वन पॉइंट वन किया आपने। अब बड़े ध्यान से देखिए, इक्वल टू, फिर इक्वल टू, फिर इक्वल टू, फिर इक्वल टू, फिर इक्वल टू, पांच सालों का निकालना है, पांच बार इक्वल टू किया। दोबारा बता देता हूँ, वन डिवाइड बाय वन पॉइंट वन पहले साल का, दूसरे साल का, तीसरे साल का, फोर्थ ईयर का, फिफ्थ ईयर का, ठीक है, पांच सालों का आपने कर लिया, यस और नो। फिर आपको यहाँ एक जीटी का बटन दिख रहा होगा अपने कैलकुलेटर पे, ग्रैंड टोटल का, दिख रहा है? नहीं दिख रहा तो उसके लिए बताऊंगा क्या तरीका है। जीटी का जिसका है बहुत बढ़िया, वो सीधे जीटी प्रेस कर दे, तो जैसे ही आप जीटी प्रेस करोगे तो आपका आ जाएगा, देख रहे हैं आप थ्री पॉइंट सेवन नाइन जीरो आ रहा है। तो that is called as sum of PV factor. GT का मतलब क्या होता है, ये जितना भी आपने पीवी फैक्टर निकाले हैं ना, ये सब ऑटोमेटिक प्लस हो गए और ये आ गया थ्री पॉइंट सेवन नाइन जीरो। समझ पाई बात? तो inflow into sum of PV factor सीधे आप कर दें तो भी आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन ये तब जब जीटी का बटन है, जीटी का बटन नहीं है जिनके कैलकुलेटर में, गलत बात है, होना चाहिए। चलो नहीं है तो तरीका क्या है, ध्यान से देखिए, वन डिवाइड बाय वन पॉइंट वन, ठीक है, जैसे इस कैलकुलेटर में जीटी का बटन नहीं है तो one divide by one point one equal to जो भी ये आया इसको आप डाल दें एम प्लस करके एक बटन होगा, ठीक है, दोबारा बता दूं, वन डिवाइड बाय वन पॉइंट वन, फिर ये आपने किया क्या, इक्वल टू, ये इक्वल टू करते के साथ ही आपको सीधे क्या दबाना है, इक्वल टू दबाने के बाद सीधे एम प्लस दबाना है, ठीक है, फिर इक्वल टू, फिर एम प्लस, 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 पांच बार हो गया, हो गया ना पांच बार। उसके बाद सीधे आप एमआरसी का एक बटन दिख रहा होगा, मेमोरी रिकॉल, ठीक है, इसको प्रेस कर दीजिए, आपका भी आंसर सेम आ जाएगा। तो जिनमें जीटी का बटन नहीं है उनको क्या करना है, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, one divide by one point one equal to M plus, गलती हो गई वन। अच्छा ये बात ध्यान रखिएगा कि मेमोरी खाली है, यहाँ एम ना लिखा हुआ आ रहा हो, ये बात देखिएगा। तो दो तीन बार एम आर सी लिखा दबा दो ताकि एम अगर आ रहा है लिखा हुआ तो हट जाए। Divide by one point one equal to M plus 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 M R C, ठीक है। तो जी टी का बटन है तो फायदे का सौदा है, नहीं तो ऐसे करना है। और ये आप, अच्छा यहाँ पे दोनों में आंसर अलग अलग आ रहा है राउंडिंग ऑफ की वजह से, तो घबराइएगा मत, तरीके दोनों ठीक होते हैं। तो ये तभी अप्लाई होगा जब आपके हर साल के जो इनफ्लोज हैं वो क्या हैं, सेम है, तब आप सम ऑफ पीवी फैक्टर से भी निकाल सकते हैं। ये पता होना चाहिए क्योंकि कई बार लेंदी क्वेश्चंस होते हैं तो वहाँ पर ये बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। फटाफट इसे करिए। चलिए ये देखते हैं question. ABC limited is evaluating the purchase of a new project with depreciable base of rupees one lakh. Depreciable base का मतलब क्या होता है? डेप्रिशिएबल बेस का मतलब होता है बेटा कॉस्ट ऑफ असेट, ठीक है। उसकी इकोनॉमिक लाइफ है चार साल, तो बहुत ही सिंपल, हर साल का डिप्रिसिएशन कितना हो गया twenty five thousand. Change in earning before taxes and depreciation आपको गिवन है forty five thousand year one, thirty thousand year two, twenty five thousand year three, thirty five thousand year four. Assuming straight line method of depreciation and twenty percent tax rate, you are required to compute relevant cash flow. तो सिर्फ आपको कैश इनफ्लो निकालने हैं, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। आपको क्या गिवन है, earning before tax and depreciation, yes और नो। ईयर वन का फोर्टी फाइव थाउजेंड, ईयर टू का थर्टी थाउजेंड, ईयर थ्री का थर्टी थाउजेंड, ईयर फोर का थर्टी फाइव थाउजेंड। अब बिफोर टैक्स एंड डिप्रिसिएशन है, मतलब टैक्स एंड डिप्रिसिएशन माइनस नहीं हुआ, तो हर साल का डिप्रिसिएशन कितना बनेगा, एस एल एम से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, वो आप माइनस कर देंगे तो आ गया आपका अर्निंग बिफोर टैक्स। फिर टैक्स रेट है ट्वेंटी परसेंट, वो आप टैक्स माइनस करेंगे नॉर्मल, तो ये आ गया earning after tax, yes और नो। अब इसमें हमें क्या करना होता है बताइए, बहुत बढ़िया, डेप्रिसिएशन एड बैक करना होता है, रीजनिंग आपको ऑलरेडी दे दी गई है, तो इससे आपके क्या आ जाएंगे, नेट कैश फ्लो। उन्होंने आपसे रेलिवेंट कैश फ्लोज पूछा था, इसका मतलब होता है कि आपको सिर्फ और सिर्फ जो कैश इनफ्लोज हैं वो निकालने हैं। समझ में आई बात? श्योर। फटाफट इस क्वेश्चन को एक बार नोट डाउन कर लीजिए फास्ट। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने बच्चों से देखते हैं। Compute the net present value. अब आपको एनपीवी निकालनी है for a project with net investment of one lakh. देखिए लास्ट क्वेश्चन में क्लियर था कैश इनफ्लो निकालना है सिर्फ, वो हमने निकाल दिया। रिक्वायरमेंट बहुत ध्यान से पढ़नी होती है क्वेश्चन में, कई बार क्वेश्चन बहुत लेंदी होते हैं लेकिन रिक्वायरमेंट बहुत छोटी होती है, या कई बार क्वेश्चन बहुत छोटे होते हैं लेकिन रिक्वायरमेंट थोड़ी ज़्यादा होती है। तो क्वेश्चन बड़े ध्यान से पढ़ना है आपको एफएम के अंदर।
तो नेट इन्वेस्टमेंट एक लाख रुपए की होगी, नेट कैश फ्लोज जो है वो आपको गिवन है फर्स्ट ईयर के 55,000, सेकंड ईयर के 80,000, ईयर थ्री के बेटा 15,000। Further the company's cost of capital is 10% और पीवी फैक्टर जो है आपको उसने ऑलरेडी कंप्यूट करके दे दिए। तो देखिए इससे आसान चीज़ कोई नहीं हो सकती कि पीवी फैक्टर भी उन्होंने आपको दे दिया। कैसे निकालना है, एक बड़ा सिंपल सी चीज़ है। आप आउटफ्लो की प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, इनफ्लो की प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे और दोनों का डिफरेंस जो है वो एनपीवी होगा। अब देखिए नेट इन्वेस्टमेंट लिखा है वन लाख रुपीस की, तो अगर क्वेश्चन में कुछ भी गिवन नहीं है तो आप यही मानेंगे कि ये इन्वेस्टमेंट इन द बिगनिंग हुई है। समझ में आई बात? ये बात आप लिख लीजिएगा और कोई एग्जाम में आपको नोट दे के आने की जरूरत नहीं है, आपकी खुद की अंडरस्टैंडिंग के लिए। If nothing is specified in the question we will assume investment in the beginning या जीरो पीरियड। तो आपकी एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट हुई, जीरो पीरियड में हुई, तो उसका पीवी फैक्टर वन ही होता है। तो जस्ट आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए कि उसकी प्रेजेंट वैल्यू के लिए हम क्या कर रहे हैं, वन लाख मल्टीप्लाई बाय वन ही कर रहे हैं, क्योंकि बिगनिंग में पीवी फैक्टर वन ही होता है। ये लिखने की जरूरत नहीं, सीधे आप लिखेंगे नेट इन्वेस्टमेंट अमाउंट ये आ गया। लेकिन जब आप प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लोज निकालेंगे, वही फॉर्मेट सिंपल, एक ही फॉर्मेट फॉलो करना है, year inflow PV factor present value. One two three year है, इनफ्लोज आपको गिवन है fifty five thousand, eighty thousand, fifteen thousand. PV factor आपको गिवन है point nine zero nine, point eight two six, point seven five one. Question में अगर गिवन है तो आपको कोई और यूज नहीं करने, जो क्वेश्चन में गिवन है वही यूज करना है। इनफ्लो इंटू पीवी फैक्टर बेटा आपका प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगा। ये आ गया present value of cash inflows, ठीक है, यहाँ पर आप लिख लीजिएगा one two seven three four zero. तो एनपीवी क्या होता है, present value of cash inflow minus cash outflow. ये आ गया one two seven three four zero, ये वन लाख, ये आ गया टू सेवन थ्री फोर जीरो। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, एग्जाम में अगेन ऐसा क्वेश्चन आपसे पाँच नंबर तक का पूछा जा सकता है। फटाफट इसको अपने आप करिएगा, जहां फंसे फिर आप सोल्यूशन देखिएगा। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, ABC Limited is a small company that is currently analyzing capital expenditure proposals for the purchase of equipment. कोई इक्विपमेंट उन्हें परचेज करना है, उसके लिए वो प्रपोजल एनालाइज कर रहे हैं। The company uses the NPV technique to evaluate the project, और वो NPV technique that is net present value से करेंगे। कैपिटल बजट जो है वो पाँच लाख रुपए का है, which ABC Limited believes is maximum capital it can raise, और वो पाँच लाख रुपए तक की कैपिटल रेस कर सकते हैं। The initial investment and projected net net cash flows for each project are shown below. चार प्रोजेक्ट उनके सामने आए, project A B C D, किसमें कितना इन्वेस्टमेंट और क्या क्या कैश फ्लो आएगा बेटा वो सब आपको गिवन है। द कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो है वो ट्वेल्व परसेंट है। आपको निकालना है NPV for the different project, different different projects का एनपीवी क्या होगा। बड़े आराम से रिलैक्स होके एक एक चीज समझिए, सुनिए।
देखो कुछ नहीं, आप ये चार क्वेश्चन है आपके सामने, एक प्रोजेक्ट ए एक क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट बी दूसरा क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट सी तीसरा क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट डी चौथा क्वेश्चन है। चार डिफरेंट क्वेश्चंस हैं जिसमें से मैं प्रोजेक्ट ए और बी आपको करवाऊंगा और सी और डी आपको खुद करना है। अब प्रोजेक्ट ए में आप देखो तो आउटफ्लो है हमारा दो लाख रुपए और कुछ भी नहीं गिवन तो हम इन द बिगनिंग मानेंगे। और इनफ्लो अगर आप देखें तो हर साल का इनफ्लो जो है वो सेम है, दैट इज रुपीज फिफ्टी थाउजेंड। और ये आपको सिखाया गया था कि अगर हर साल का इनफ्लो सेम हो तो आप सम ऑफ पीवी फैक्टर से निकाल सकते हैं। याद आ रहा है, अभी तीन वीडियो पहले आपको ये बात सिखाई गई थी। तो प्रोजेक्ट ए तो सबसे आसान हो गया। प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो अगर आप देखें पचास हजार रुपये है और सम ऑफ पीवी फैक्टर अगर आप लेंगे one divided by one point one two, one divided by one two, कितनी बार इक्वल टू प्रेस करना है? इक्वल टू प्रेस करना है फाइव टाइम्स, और उसके बाद क्या प्रेस करना है? ग्रैंड टोटल। जीटी नहीं है तो क्या करना है, हर इक्वल टू के बाद एम प्लस दबाओगे कितनी बार? पांच बार, ठीक है। और उसके बाद एंड में क्या ले लोगे? एमआरसी। तो कुछ भी आप कर सकते हैं, जीटी है तो अच्छा है, नहीं तो उस तरीके से ही आपको सिखा दिया गया था। नहीं समझ में आता तो उस वीडियो को एक बार दोबारा देखिए। तो फिफ्टी थाउजेंड का थ्री पॉइंट सिक्स जीरो फाइव ये सम ऑफ पीवी फैक्टर आया, सीधे आ गया one eight zero two five zero. जबकि आउटफ्लो दो लाख के हैं, उसका पीवी फैक्टर वन ही लेंगे, ये आ गया टू लाख, तो एनपीवी इसका नेगेटिव आ रहा है क्योंकि PV of inflow minus PV of outflow. समझ में आई बात? श्योर। ये तो बहुत सिंपल था प्रोजेक्ट ए का। अब प्रोजेक्ट बी में एक लाख नब्बे हजार है, लेकिन हर साल के इनफ्लोज अलग अलग है, तो इसके अंदर हमको क्या करना पड़ेगा, हमें प्रॉपर तरीके से चीज़ों को निकालना पड़ेगा। पहले हम निकालेंगे प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो, तो year, inflows, PV factor, present value, one two three four five, ये इनफ्लोज आपको गिवन है। पीवी फैक्टर आप निकालेंगे वन डिवाइडेड बाय वन पॉइंट टू करके, तो यही आएंगे, फिर आपकी प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगी, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लोज। जबकि इसमें अगर आप आउटफ्लो देखें तो कितना है, एक लाख नब्बे हज़ार रुपये, ठीक है। तो ये आपका प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो आ गया, वन नाइन्टी आउटफ्लो, तो this is your net present value. अब देखिए आपके मन में विचार आएगा इस क्वेश्चन को आपने इस फॉर प्रेजेंटेशन से किया, इस क्वेश्चन को आपने इस प्रेजेंटेशन से किया, ऐसा क्यों? Both the presentations are correct, क्योंकि यहाँ पर चार अलग अलग प्रोजेक्ट है और ये एग्जाम में क्वेश्चन आठ नंबर से ऊपर का नहीं आएगा, तो मुझे अपने टाइम का भी ध्यान रखना है। मैं पूरी डिटेल्ड प्रेजेंटेशन इस तरीके से चारों प्रोजेक्ट्स की नहीं करता, कर सकता, क्योंकि टाइमिंग रिस्ट्रिक्शन है मेरे पास। तो मैंने उसे कंसाइज कर दिया, मेन फॉर्मेट सेम रखा, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो निकाला, आउटफ्लो मुझे पता है बहुत सिंपल है, वो मैंने वहीं पे माइनस कर दिया। समझ में आई बात? क्लियर है? तो ये ए और बी आपको मैंने बताया कैसे करना और आपको आता भी था, कोई यूनिक चीज नहीं है। सी और डी आप खुद करेंगे, सी और डी के जो आंसर्स आएंगे वो ये आएंगे।
हो सकता है राउंडिंग ऑफ की पर्पस की वजह से 100-200 रुपये प्लस माइनस आ जाए, तो उससे घबराना मत। तो ये क्वेश्चन अब आप खुद अपने आप करिए, ये आपको खुद करना है। और अगर ये आप खुद कर पाए, चारों प्रोजेक्ट्स के एनपीवी मैच करवा पाए, तो अभी तक जितनी मेहनत हम लोगों ने करी है वो सक्सेसफुल होती है। और अगर आप ये नहीं करवा पाए तो इसका मतलब आपको थोड़ा सा एक बार दोबारा से सारी चीज़ों को रिवाइज करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो फटाफट इस क्वेश्चन को खुद सॉल्व करिए। चलिए अब एक क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं। देखिए, जो चैप्टर आप capital budgeting का यहाँ पढ़ रहे हैं, सेम चैप्टर आपको रिपीट करना है सीए फाइनल में भी। तो जो क्वेश्चंस का लेवल आपको करवाया जा रहा है, this is the maximum level जो आपसे इस एग्जाम तक पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन capital budgeting की कोई लिमिट नहीं है, लेकिन आपको अपने स्टडी मटेरियल की लिमिट को क्रॉस नहीं करना, अदरवाइज आप अपनी अननेसेसरी एनर्जी जो है वो वेस्ट करेंगे। तो अपनी एनर्जी आपको किसी तरीके से वेस्ट नहीं करनी। आप जो क्वेश्चंस हमारे मटेरियल के अंदर हैं, हमारी बुक्स के अंदर हैं, सिर्फ उनके ऊपर आपको फोकस करना है। और ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, आइए देखते हैं। Cello Limited is considering to buying a new machine which cost which would have a useful economic life of 5 years. वो एक मशीन खरीदना चाहते हैं जिसकी लाइफ होगी 5 साल, कॉस्ट है 1,25,000 रुपये, 1,25,000 and scrap value is 30,000, with 80% of the cost being payable at the start of the project and 20% at the end of first year. तो देखो, पहला क्वेश्चन ऐसा आया है कि आपको 1,25,000 रुपये कॉस्ट लगानी है, जिसमें 80% कॉस्ट जो कि 1 लाख रुपए आती है वो इन द बिगनिंग जाएगी और बाकी 20% at the end of first year जाएगी। The machine would produce 50,000 units per annum of a new product, और इससे 50,000 यूनिट्स नए प्रोडक्ट की बनेंगी जिसका सेलिंग प्राइस है 3 रुपये पर यूनिट। डायरेक्ट कॉस्ट जो है 1.75 पर यूनिट है, annual fix cost including depreciation, मतलब डेप्रिसिएशन इंक्लूड है फिक्स कॉस्ट में, आपको अलग से माइनस करने की जरूरत नहीं है। उसने क्या बोला है, डेप्रिसिएशन इंक्लूड है। ध्यान से इस चीज को अंडरलाइन कर लीजिए, एग्जाम में इसी क्वेश्चन को चेंज कर देगा, चेंज करने के लिए कुछ नहीं करना उसे, सिर्फ इंक्लूडिंग की जगह एक्सक्लूडिंग कर देगा। तो क्वेश्चन जिसने ध्यान से रीड कर लिया ना एफएम में, मैं सच बता रहा हूँ बेटा, आपने भगवान ने चाहा 4 घंटे में आप पूरा एफएम रिवाइज कर सकते हैं, इतना कम सिलेबस है और इतना आसान सिलेबस है। Calculated on a straight line basis would be 40,000 per annum. So this is a fixed cost. In the first year and second year, special promotion expenditures not included in the above cost would be incurred. कुछ स्पेशल प्रमोशन एक्सपेंडिचर भी होगा जो कि ऊपर वाली कॉस्ट में इंक्लूड नहीं है, कितने, 10,000 15,000 के। Evaluate the project using NPV method of investment proposal, assuming the company's cost of capital to be 10%. बड़े आराम से।
कंप्लीट फॉर्मेट आपको आता है, एक बार आप देखिए, उसके बाद खुद ही आपको करना है, चीटिंग नहीं करनी। Computation of present value of outflow year zero में भी होगा, वन में भी होगा। ईयर जीरो में आपको 80% कॉस्ट देनी है, तो एक लाख पच्चीस हजार का 80% कितना होता है, एक लाख रुपए। तो आप देखिए यहाँ पे वन लाख गिवन है और twenty five thousand year one. PV factor year zero का वन होता है, टेन परसेंट है तो वन डिवाइडेड बाय वन पॉइंट वन करके पीवी फैक्टर निकालेंगे, पॉइंट नाइन जीरो नाइन आएगा। दोनों को इंटू कर दीजिए, आपकी क्या आ जाएगी बेटा, प्रेजेंट वैल्यू। ठीक है, ये हो गया प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो। अब हमें निकालना है इनफ्लोज। बहुत सिंपल, सेल्स गिवन है, उसमें से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करेंगे तो आपका कंट्रीब्यूशन आ जाएगा। सब कुछ बड़ा सिंपल है, ध्यान से देखिए, कुछ नहीं है टेक्निकल। अरे इससे मुश्किल मुश्किल चीजें तुमने कॉस्टिंग में कर ली। पचास हजार यूनिट्स है, तीन रुपए सेलिंग प्राइस है हर साल, तो सेल्स बताओ कितनी होगी ईयर वन टू थ्री फोर फाइव, पाँच साल का प्रोजेक्ट है, fifty thousand multiply by three. Yes और नो, आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए सिर्फ लिख रहा हूँ। अब वेरिएबल कॉस्ट हमें पता है कितनी थी, वन पॉइंट सेवन फाइव पर यूनिट, तो fifty thousand multiply by one point seven five ये आपकी वेरिएबल कॉस्ट है, यस और नो, हर साल की। तो आपका ये आ गया कंट्रीब्यूशन sixty two thousand five hundred rupees. एकदम यही सिंपल सा फॉर्मेट आपको यूज करना और कुछ नहीं। फिक्स कॉस्ट जो है वो आपको क्वेश्चन में गिवन है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ की, तो ये फोर्टी थाउजेंड जो है आपने हर साल माइनस कर दिया। अब इसमें डेप्रिसिएशन इंक्लूड है जो कि क्वेश्चन में आपको गिवन था, तो अलग से माइनस करने की जरूरत नहीं है। जब आप फिक्स कॉस्ट माइनस कर रहे हैं तो डेप्रिसिएशन भी इसमें माइनस हो गया। अगर यहाँ लिखा होता है एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन तो फिर हम डेप्रिसिएशन का अमाउंट अलग से माइनस करते, तो डेप्रिसिएशन जो है इसमें माइनस हो गया। फिर सेल्स प्रमोशन एक्सपेंस पहले दो साल में हमारे लगने हैं, उसने क्वेश्चन में हमें पहले इसके बारे में इन्फॉर्म कर दिया था, येस और नो। तो हमारा सेल्स प्रमोशन एक्सपेंस दस हज़ार रुपये और पंद्रह हज़ार रुपये, ठीक है। इसके बाद आ गया अर्निंग बिफोर टैक्स, ये ई बी आई टी लिखने की आदत जो है बड़ी गंदी है हमारी, E B T earning before tax, ठीक है। अब क्वेश्चन के अंदर आप देखिए कोई टैक्स रेट ही गिवन नहीं है, कुछ है टैक्स रेट गिवन? कोई टैक्स रेट आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन नहीं है, तो टैक्स आपका क्या हो जाएगा, निल हो जाएगा, कोई टैक्स नहीं बनेगा। फॉर्मेट आपको पूरा एज इट इज फॉलो करना है, क्वेश्चन में टैक्स कोई गिवन नहीं। अब डेप्रिसिएशन जो है हमें निकालना पड़ेगा। डेप्रिसिएशन कैसे निकलेगा बताओ? डेप्रिस आपका जो कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट है वो कितनी है, एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये। स्क्रैप वैल्यू जो है वो कितनी है, तीस हज़ार रुपये।
पाँच साल प्रोजेक्ट की यूजफुल लाइफ है, तो डेप्रीसिएशन जो है वो कितना आ जाएगा हर साल, उन्नीस हज़ार रुपये। समझ में आई बात? तो उन्नीस हज़ार रुपये का डिप्रिसिएशन हम ऐड कर देंगे। सर आपने माइनस तो किया ही नहीं, जिसके दिमाग में ये आ रहा है ना उसने मेरी बात ही बेटा ध्यान से नहीं सुनी। आपको बताया था कि ये जो फिक्स कॉस्ट चालीस हज़ार रुपये है इसमें डेप्रिसिएशन इंक्लूड है, अगर एक्सक्लूड लिखा होता तो अलग से माइनस करना पड़ता। इस चालीस हज़ार में वो उन्नीस हज़ार रुपये ऑलरेडी इंक्लूडेड है। तो समझ में आई बात? तो मतलब डेप्रिसिएशन माइनस हुआ है। तो यहाँ पे अब आप उसे दोबारा प्लस करेंगे तो ये आपके पास आ गया इनफ्लोस, ठीक है। अब आपको प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है, इनफ्लोस तो आपने निकाल लिए, पीवी आपको निकालनी है, तो पीवी फैक्टर आप निकाल लेंगे at the rate of ten percent, ठीक है, point nine zero nine, point eight two six, point seven five one, यहीं पे आप कर दीजिए। तो ये आ गया present value of inflows two eight six three four, this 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 and this. समझ में आया? अब इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखनी, देखिए उसकी स्क्रैप वैल्यू है प्रोजेक्ट की तीस हज़ार रुपये, हाँ या ना? इसका मतलब कि जब आप फिफ्थ ईयर में प्रोजेक्ट अपना शटडाउन करेंगे तो वो स्क्रैप वैल्यू का मतलब क्या होता है कि जब आप पाँच साल यूजफुल लाइफ के बाद प्रोजेक्ट फिक्स्ड असेट को डिस्पोज करेंगे तो तीस हजार रुपये आपको मिलेंगे। यही मतलब होता है ना स्क्रैप वैल्यू का, यस और no. Amount receivable at the end of useful life of project, तो तीस हजार भी आपको मिलेंगे और कब मिलेंगे, फिफ्थ ईयर के अंदर मिलेंगे। तो ये तो आपने यहाँ तक सीख लिया। अब एक नया पॉइंट आपको इस क्वेश्चन में जो सीखना है जिसकी वजह से पूरा क्वेश्चन करवाया, अदरवाइज यहाँ तक तो I know very well आप खुद भी कर सकते थे। Present value of scrap value, और ये फिफ्थ ईयर में आएगी, सिर्फ फिफ्थ ईयर के अंदर कितनी आएगी, तीस हजार रुपये, और उसकी प्रेजेंट वैल्यू के लिए आप फिफ्थ ईयर का पीवी फैक्टर लेंगे पॉइंट सिक्स टू वन, तो वन एट सिक्स थ्री जीरो। तो इन सब का टोटल आप करेंगे, total present value of inflow आ जाएगा one lakh fifty four thousand four thirty seven. PV of scrap value दोबारा बता देते हैं एक बार आपको, जो तीस हज़ार पे है वो आपको फिफ्थ ईयर में रियलाइज होगा जब आप प्रोजेक्ट अपना बंद करेंगे, यूजफुल लाइफ खत्म हो जाएगी प्रोजेक्ट की। उसकी पीवी निकालनी है, तो पीवी कैसे निकलेगी, जो फिफ्थ ईयर का पीवी फैक्टर है उससे मल्टीप्लाई करके, तो फिफ्थ ईयर का पीवी फैक्टर हमारे पास six point six two one है, हमने सीधे उससे इंटू करके उसकी पीवी निकाल दी। तो total present value of inflow. Outflow की क्या थी, one two two seven two five, inflow की है one five four four three seven, दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो क्या आ जाएगा, नेट प्रेजेंट वैल्यू। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन ट्वेल्व मार्क्स का है और this is the maximum level जो आपसे एनपीवी का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ तक आपकी एनपीवी टेक्निक जो है पूरी होती है। एक बार जितना capital budgeting किया उसको रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि आप ये समझ लीजिए आपका अस्सी परसेंट चैप्टर ओवर हो चुका है। अब जो चीज़ें हैं वो इसी से इंटरलिंक्ड है, कुछ नया सीखने के लिए खास नहीं है, लेकिन यहाँ तक जितनी भी बातें हैं वो बहुत सुपर डुपर स्ट्रांग होनी चाहिए। चलिए आइए बच्चों, एक बहुत ही अच्छा और बेहतरीन क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं, बड़ा मजा आएगा इस क्वेश्चन को करने को। और ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में बारह से पंद्रह नंबर का बहुत फ्रिक्वेंटली रिपीट होता है।
देखिए जरा, Repair Limited is in the hands of a receiver for debenture holders who holds a charge on all asset. Repair Limited जो है in the hands of a receiver, इसका मतलब क्या होता है कि डिबेंचर होल्डर्स ने कोर्ट में अपनी एप्लीकेशन डाल दी कि वो अपना अमाउंट रिकवर नहीं कर पा रहे हैं और कंपनी से उनका अमाउंट रिकवर करके दिया जाए। तो कोर्ट ने रिसीवर को अपॉइंट किया है कि भैया डिबेंचर होल्डर्स को उनका पैसा रिकवर करके दे। तो who holds a charge on all assets, मतलब डिबेंचर होल्डर्स का ऑल असेट्स पे चार्ज है। चार्ज होने का मतलब ये होता है कि in the case of winding up of the company, company के असेट्स को बेचा जाएगा और सबसे पहले डिबेंचर होल्डर्स को दिया जाएगा अगर कंपनी का वाइंड अप होता है। The following statement shows the position as regard to creditor as on 30 जून। कुछ एक स्टेटमेंट आपके सामने गिवन है which is not a balance sheet at all, जिसमें आपको एक पोजीशन का आइडिया मिलेगा कि किस तरीके से कंपनी के असेट्स लायबिलिटीज हैं। लायबिलिटीज में 6000 शेयर्स हैं, 60 एज का 30 पेड अप, तो मतलब एक तरह से देखा जाए तो इनकी जो पेड अप है वो, वो 1,80,000 रुपये हुई। बट देखिए ये स्टेटमेंट आप लिक्विडेशन में बनाना सीखेंगे, ठीक है, इस तरह की स्टेटमेंट आप लिक्विडेशन ऑफ कंपनी करके एक आएगा, वहाँ पे उस तरह की स्टेटमेंट बनाना सीखेंगे। लेकिन अभी आप इस चीज़ की जो इन्फॉर्मेशन गिवन है सिर्फ उस पर फोकस करिए। 6000 शेयर्स हैं, 60 रुपये का एक, 30 रुपये पेड अप, तो एक लाख अस्सी हो गया। फर्स्ट डिबेंचर है 3 लाख के, सेकंड डिबेंचर है 6 लाख के, अनसिक्योर्ड ट्रेड पेबल है 4.5 लाख का। प्लांट मशीनरी, अ, जो है आपकी उसकी कॉस्ट है 390, एस्टिमेट की गई 150 की, कैश इन हैंड है 270, टोटल हो गया 420। अनकॉल्ड कैपिटल अगर आप देखें 6000 शेयर में 30 रुपये मंगाए हैं, 30 रुपये नहीं मंगाए तो अनकॉल्ड हो गई आपकी 180 की। डेफिशिएंसी है आपकी कितने की, 7.5 लाख रुपए की, तो ये आ गया कितना, 13,50,000 रुपये। A holds the first debenture for rupees 3 lakh. कोई मिस्टर ए हैं, उनके पास फर्स्ट डिबेंचर है 3 लाख रुपए के सारे के सारे, एंड सेकंड डिबेंचर है 3 लाख रुपए के। He is also an unsecured creditor of rupees 90,000। तो जो मिस्टर ए हैं उनके पास तीन चीज़ें, एक तो फर्स्ट डिबेंचर है 3 लाख के, उसके बाद सेकंड डिबेंचर है कितने के, 3 लाख के, और उसके बाद secured creditor, sorry unsecured creditor है वो कितने के, 90,000 रुपए के। ये तीन चीज़ें जो हैं मिस्टर ए के पास है। उसके बाद B hold second debenture of rupees 3 lakh and is unsecured trade payable of 60,000। B जो है वो सेकंड डिबेंचर रखता है 3 लाख रुपए के अपने पास और बाकी 60,000 रुपए के ट्रेड पेबल बी के हैं। तो हमारे दो मेजर क्रेडिटर अगर आप देखा जाए ए और बी, इसीलिए ये क्वेश्चन यूनिक है क्योंकि इसमें आपको नाम बताए गए हैं क्रेडिटर्स के और बताया गया उनकी कौन सी मल्टीपल लायबिलिटीज है। फिर जब आप यहाँ देखेंगे scheme of reconstruction is proposed, winding up से पहले रिकंस्ट्रक्शन की स्कीम कोई प्रपोज की गई और उसमें क्या दिया गया, ए को ऑफर दिया गया, A is to cancel rupees two lakh ten thousand of the total debt. A ने जितना भी लेना उसका 2,10,000 रुपये वो कैंसिल कर देगा, सरेंडर कर देगा ओइंग टू हिम। तो देखिए ए का है क्या क्या, सबसे पहले फर्स्ट डिबेंचर्स, सेकंड डिबेंचर्स और अनसिक्योर्ड लोन। तो देखिए इसका तरीका बहुत सिंपल है, जो ए का है आप ए के अकाउंट में क्रेडिट कर दीजिए।
फर्स्ट डिबेंचर है कितने के, तीन लाख रुपए के, यस और नो। सेकंड डिबेंचर है कितने के, अगेन तीन लाख रुपए के, यस और नो। और अनसिक्योर्ड क्रेडिटर है वो कितने का, नब्बे हज़ार का। तो टू ए जो है हमारी टोटल लायबिलिटी कितने की है, छः लाख नब्बे हज़ार रुपए की, यस और no. Show being amount due to A. जब भी आपको दिखे कि एक पर्टिकुलर क्रेडिटर के बारे में फोकस कर रखा है, आप उसका टोटल अमाउंट एंट्री में निकाल लीजिए। Debenture, second debenture, unsecured creditor, A को हमने टोटल छः नब्बे देने। अब छः नब्बे में वो दो दस कैंसिल करवा रहा है, and to bring rupees thirty thousand in cash, और वो तीस हज़ार रुपये कैश भी लाएगा। And to take first debenture of rupees five lakh ten thousand in satisfaction of all his claim. मतलब अगर आप ध्यान से देखें तो क्या बोला गया कि छः नब्बे उसने टोटल लेने, जिसमें से दो लाख दस हजार रुपये वो कैंसिल करने के लिए तैयार है, यस और नो। तीस हजार रुपये वो कैश लेके आएगा अलग से, कितना अच्छा इंसान है। और पाँच लाख दस हजार रुपये के फर्स्ट डिबेंचर जो है वो इशू किए जाएंगे। तो ए अकाउंट डेबिट छः नब्बे, आप समझिएगा इस चीज़ को। कैश वो लेके आया कितना, तीस हज़ार रुपये। डेबिट क्यों किया, क्योंकि वो लेके आया। पूरे प्रोसेस में हमारा जो कैंसिल कर रहा है वो अपने दो लाख दस हज़ार रुपये, तो वो हमारे लिए फ़ायदा है, कैपिटल रिडक्शन। भाई अगर क्रेडिटर अपने दो लाख दस हज़ार रुपये नहीं ले रहा तो हमारे लिए फ़ायदा है ना, यस और नो, फ़ायदा है। तो इसीलिए हमने उसे क्या किया, क्रेडिट किया। और टू फर्स्ट डिबेंचर वो ले गया पाँच लाख दस हज़ार के। तो देखिए आप पूरी एंट्री को समझने की कोशिश करें, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। सबसे पहले ए से जो अमाउंट ड्यू था वो सारा का सारा हमने ए के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया, और उसके बाद हमने कुछ नहीं किया। ए के अकाउंट को डेबिट सिक्स नाइन्टी, जिसमें से दो दस उसने कैंसिल करवा लिए, तीस हज़ार का वो और कैश लाया, कैश लाया तो हमारे असेट बढ़ गए, और हमने फर्स्ट डिबेंचर पाँच दस के उसे इशू कर दिया। बहुत ही सिंपल एकदम। सेम वे बी का आप करेंगे आप खुद, बी होल्ड सेकंड डिबेंचर्स, लेकिन उससे पहले काम करिए आप ये दो एंट्रीज जो हैं वो नोट डाउन करिए, इंपॉर्टेंट है ये दो एंट्रीज आप नोट डाउन कर लीजिए फास्ट कर लिए। इसके बाद आप सेकंड डिबेंचर खुद करिए, बी का जो है सेकंड डिबेंचर्स हैं और अनसिक्योर्ड ट्रेड पेबल, और बी जो है वो नब्बे हज़ार रुपये कैश लेगा in satisfaction of all claims. वो कह रहा है भैया नब्बे हज़ार कैश दे दो बस, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। बहुत ही सिंपल, खुद बताओ क्या होगा। Very good, second debenture debit, unsecured trade payable to B, और बी कह रहा है सिर्फ मुझे नब्बे हज़ार कैश चाहिए, तो B debit three sixty to cash ninety, बाकी कैपिटल रिडक्शन के अंदर चला जाएगा। यस और नो। यहाँ पे हमारे असेट कम हो रहे हैं, ये जो है वो बैलेंसिंग फिगर है, ये हमारा फ़ायदा हो रहा है।
यस और नो? पक्का श्योर। इसके बाद अगर आप देखें in full settlement 75% of the claim unsecured creditors other than A and B, A और बी को छोड़ के, तो बेटा ए था 90,000 का, बी था 60,000 का, तो 450 में से 150 अगर चले गए तो बचे कितने के? 3 लाख रुपए के। यस और नो? तो क्या लिखा है बेटा उसने, in full settlement 75% of the claim unsecured creditors other than A and B agreed to accept 4 shares of 7.5 each fully paid against their claim for each share of rupees 60. The balance of 25% is to be postponed and to be payable at the end of 3 years from the date of court approval of the scheme. The nominal share capital is to be increased accordingly. क्या कहना चाह रहा है कि जो 3 लाख है उसका 75% which comes out to be 2,25,000 वो हमने पे किया थ्रू इक्विटी शेयर्स, और बाकी जो 25% है that is rupees 75,000 we have to pay later on. Later on भी मतलब आफ्टर 3 इयर्स, जिस दिन वो स्कीम जो है अप्रूव हो जाएगी। समझ में आई बात? अब ये 75% को भी कैसे देना है, देखो उन्होंने कहा था agree to accept 4 shares of 7.5 each fully paid against their claim of each share of rupees 60। मतलब अगर क्लेम उनका 60 रुपए का है तो उस 60 रुपए के क्लेम के अगेंस्ट वो 4 इक्विटी शेयर ले रहे हैं और एक शेयर जो है वो 7.5 रुपए का, तो 7.5 इंटू 4 कितना होता है 30। मतलब 60 रुपए का अगर उनका क्लेम है तो वो सिर्फ 30 रुपए के शेयर्स ले रहे हैं। बड़े आराम से रिलैक्स होकर इस लाइन को पढ़िए। In full settlement of 75% of the claim, unsecured creditors agreed to accept 4 shares of 7.5 each fully paid against their claim for each share of rupees 60. अगर क्लेम 60 रुपए का है against their claim of each share of rupees 60, अगर एक क्लेम 60 रुपए का है तो उसके बदले में वो 7.5 रुपए के हिसाब से 4 shares agreed to accept 4 shares of 7.5, तो कितना हो गया 4 इक्विटी शेयर 7.5 का 30 रुपए। यस और नो, 30 रुपीज हो गया। और क्लेम कितने का है 60 रुपए का, तो 60 रुपए का क्लेम है उसके अगेंस्ट 30 में वो मान रहे हैं, मतलब 2,25,000 में भी आपको सिर्फ 1,12,500 के शेयर्स देने हैं, बाकी आपके लिए एक बारह पाँच सौ फिफ्टी परसेंट जो है वो एक तरह से क्या हो गया, फायदा हो गया। समझ में आई बात? श्योर।
तो देखिए इधर unsecured creditor to equity share capital to capital reduction, समझ में आया, वेरी इंपॉर्टेंट एंट्री। उसके बाद तो सिंपल है, uncalled capital is to be called up in full, तो ये साठ हज़ार इंटू तीस आप पहले मंगा लीजिए। किस तरीके से, equity share final call to equity share capital, bank account debit to equity share final call 180, ठीक है। इसके बाद अगर आप देखें तो क्या है, 52.5 पर शेयर कैंसिल हो गए, thus making the share of rupees 7.5 each. तो आप देखिए इधर इक्विटी शेयर कैपिटल डेबिट 60, ठीक है, कैंसिल आपने कर दिए टू कैपिटल रिडक्शन, ये कितना आया बताओ, 6000 शेयर्स 52.5 से, 6000 थे ना भाई, ध्यान से देखो, तो कितना हो गया 315। अब जो बैलेंस है आपका 6000 शेयर साढ़े सात रुपये के, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में आपको यहाँ पे डेफिशिएंसी दिख रही थी कितनी, साढ़े सात लाख रुपए। इस साढ़े सात लाख रुपए को आप पी एंड एल का लॉस वाला बैलेंस मत समझ लेना। क्यों ऐसा क्यों? देखिए ये डेफिशिएंसी स्टेटमेंट है, ये बैलेंस शीट नहीं है। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें प्लांट एंड मशीनरी की कॉस्ट यहाँ गिवन है, ये एस्टिमेटेड एट गिवन है बुक वैल्यू, जबकि प्लांट एंड मशीनरी आती किस पे है, कॉस्ट पे। यस और नो? आप देखो अगर बैलेंस शीट होती तो यहाँ कॉस्ट आती ना बाहर। अच्छा, इसके बाद अनकॉल्ड कैपिटल आपको यहाँ गिवन है। कभी बैलेंस शीट में आपने असेट साइड अनकॉल्ड कैपिटल देखी है? यहाँ पे जो पेड अप है वो मेंशन नहीं है। तो ये एक डेफिशिएंसी स्टेटमेंट है जो आप सीखेंगे लिक्विडेशन के अंदर, उसमें भी इतनी डेप्थ में नहीं सीखेंगे, वहाँ पर भी इसका एक छोटा सा पार्ट आता है। इन शॉर्ट जो हमारे काम की चीज़ है, this is a deficiency, this is not a P and L loss. वो हमें निकालना पड़ेगा। वो हम किस तरीके से निकालेंगे ध्यान से देखिए। जो भी हमारे पास असेट है उसकी आपने कॉस्ट ले ली, कैश, और जो लायबिलिटीज़ आपको बैलेंस शीट में गिवन है, first debenture, second debenture, unsecured trade payable, या इससे भी अच्छा तरीका अगर आपको लेना है तो आप सिंपली क्या करिए, एक बैलेंस शीट बना लीजिए। यहाँ पर आपने लिख लिया असेट और यहाँ आपने लिख ली लायबिलिटी। तो मतलब उसी क्वेश्चन की जो बैलेंस शीट है, ये डेफिशिएंसी स्टेटमेंट है ना, इसी से आप बैलेंस शीट बनाइए। तो आप देखेंगे कि यहाँ आप लिखेंगे बेटा फिक्स्ड असेट कितने के, 3,90,000, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ लिखेंगे कैश कितना, 2,70,000। उसके बाद यहाँ लिखेंगे आप इक्विटी शेयर कैपिटल 1,80,000। इसके बाद फर्स्ट डिबेंचर 3 लाख, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सेकंड डिबेंचर जो आपको बैलेंस शीट में गिवन थे आप एज इट इज़ लिखिए, ठीक है। और यहाँ पर आप लिखेंगे ट्रेड पेबल साढ़े चार लाख, उसी चीज़ को उन्होंने स्टेटमेंट फॉर्म में आपको वहाँ बताया। तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है आपका पी एंड एल का लॉस जो है वो बचेगा। तो देखिए कितना आ रहा है, आठ लाख सत्तर। तो इसको आप जो है वो राइट ऑफ कर देंगे कैपिटल रिडक्शन में से आठ लाख सत्तर हज़ार रुपये। समझ में आई बात? श्योर। इसके बाद आपको कैपिटल रिडक्शन अकाउंट बनाना है और जो भी बैलेंस बचेगा उसको आप कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है। तो एक बहुत ही सिंपल सा सोल्यूशन आपके सामने, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि ट्वेल्व टू फिफ्टीन मार्क्स का आता है, ठीक है। तो आप इसे इस तरीके से करेंगे। अब आपको इसके बाद क्या बनाना है, capital reduction account, whatever the balance left transfer it to capital reserve. चलिए अब स्टार्ट करते हैं प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स के साथ। बहुत ही सिंपल सा और इंटरेस्टिंग टॉपिक है। देखिए प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स क्या होता है, present value of inflow divided by present value of outflow, या सिंपली अगर हम बोलें तो ratio of present value of inflows and outflows, ठीक है। अब बड़े ध्यान से देखिए, बहुत सिंपल है। अगर एक बात बताओ, इतना मैथमेटिक्स आपका स्ट्रांग है, अगर ये रेशियो वन आ रही है, अगर PV of inflow divided by PV of outflow हमारा इक्वल टू वन है, तो कैन आई से कि ये तभी पॉसिबल है जब दोनों ऊपर नीचे जो फिगर्स होंगी वो सेम होंगी। न्यूमरेटर अगर डिनोमिनेटर के इक्वल होगा तभी तो ये इक्वल टू वन आ सकता है, यस और नो, हाँ या ना। तो मतलब सीधी भाषा में अगर प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स वन आ रहा है तो present value of inflow equivalent है प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो के, हाँ या ना, पक्का, श्योर, कोई डाउट? अच्छा, अब आप एक बात बताओ, एनपीवी का फॉर्मूला क्या था? सर एनपीवी का फॉर्मूला था present value of inflows minus present value of outflows, यही फॉर्मूला था, हाँ या ना। अब एक बात बताओ आप सिंपल भाषा में, अगर PV of inflow and PV of outflow दोनों इक्विवेलेंट हैं, दोनों इक्वल हैं, ये भी हंड्रेड है सपोज और ये भी आपका हंड्रेड है, तो उस केस में एनपीवी आपका क्या आएगा सर? जीरो आएगा। तो एनपीवी आपका क्या आ जाएगा? निल। यस और नो, श्योर, पक्का, क्लियर है ये बात? तो अगर पीआई वन है, देखिए थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इस पे एग्जाम में आ जाते हैं थ्योरी के चार नंबर तक के, तो सारी चीजें बड़े ध्यान से समझो, रटने की जरूरत नहीं है। पीआई अगर वन के इक्वल है, इसका मतलब present value of inflow present value of outflow के इक्वल है, एनपीवी हमारा निल आएगा।
अगर पी आई हमारा ग्रेटर देन वन है, एक से ज़्यादा है, तो एक बात बताओ एक से ज़्यादा कब हो सकता है? आप थोड़ा सा अपने दिमाग का इस्तेमाल करें। सर एक से ज़्यादा तो तभी हो सकता है जब न्यूमरेटर बड़ा हो और डिनोमिनेटर छोटा हो। जैसे कि अब ये एक से ज़्यादा है, तो अगर ये हंड्रेड है तो ये हंड्रेड से कम होना चाहिए, इसे एट्टी है, तभी तो ये एक से ज़्यादा आ सकता है। यस और नो? तो इसका मतलब एक से ज़्यादा है, मतलब प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो ज़्यादा है और प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो कम है। और अगर प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो ज़्यादा होगी और जो हमारा आउटफ्लो है वो कम होगा, ठीक है, तो उस केस के अंदर आप एक बात खुद सोचो, अगर ये 80 है तो एनपीवी क्या आया आपका? 20 आया, दैट इज पॉजिटिव आया। यस और नो? श्योर। तो अगर पीवी ऑफ इनफ्लो ज़्यादा है पीवी ऑफ आउटफ्लो से, तो एनपीवी जो है वो आपका क्या आएगा? पॉजिटिव आएगा। समझ में आई बात? PI profitability index less than one है, एक से छोटा है। अब आप एक बात बताओ खुद ही, मैं कुछ नहीं बताने वाला, चलो आप खुद अकलमंद हैं, आप बताइए कि कब जो है ये आपका एक से छोटा आ सकता है। सोचिए, सही सोच रहे हैं आप। एक से छोटा तब आ सकता है जब डिनोमिनेटर बड़ा हो। यस और नो? डिनोमिनेटर बड़ा हो मतलब पीवी ऑफ आउटफ्लो ज़्यादा हो पीवी ऑफ इनफ्लो से। मतलब अगर ये हंड्रेड है तो ये एक सौ पच्चीस है। यस और नो? श्योर। तो उस केस के अंदर ये पच्चीस क्या आ जाएगा? नेगेटिव का। तो एनपीवी क्या हो गया? नेगेटिव। तो ये जो थ्योरी आपको सिखाई है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है। इसमें से चार नंबर तक के क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं। निकालना तो रेयर ही आता है, निकालने में तो है ही क्या, पीवी ऑफ इनफ्लो निकाल लो, आउटफ्लो निकाल लो, ऊपर नीचे रख दो, लेकिन थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है। पी आई वन है, दोनों इक्वल होंगे, एनपीवी निल होगा। पी आई ग्रेटर देन वन है, इनफ्लो का जो प्रेजेंट वैल्यू है वो ज़्यादा होगा प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो से, एनपीवी पॉजिटिव होगा। एंड पी आई अगर लेस देन वन है तो पीवी ऑफ आउटफ्लो बड़ा है पीवी ऑफ इनफ्लो से, एनपीवी आपका नेगेटिव होगा। फटाफट करिए। चलिए ये क्वेश्चन देखते हैं। Suppose we have three projects involving discounting cash outflow of five lakh fifty thousand, seventy five thousand and one crore twenty thousand respectively. Suppose further that the sum of discounted cash inflows, देख रहे हो डिस्काउंटेड कैश इनफ्लोस, इसका मतलब जो आपको गिवन है वो ऑलरेडी प्रेजेंट वैल्यू है ऑफ कैश इनफ्लो। बड़े ध्यान से देखिए, एक एक अक्षर की बड़ी अहमियत होती है, क्या लिखा हुआ है, खासकर एफएम में अकाउंट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्या लिखा हुआ है। डिस्काउंटेड कैश इनफ्लोस का मतलब क्या हुआ? Present value of cash inflow of three projects जो है वो आपको गिवन है। तो आउटफ्लो भी गिवन थे, इनफ्लो भी गिवन है। Calculate desirability factors for three project. Desirability factors, इसका मतलब होता है प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स, यहाँ पे भी लिख लीजिएगा प्लीज़। इसका दूसरा नाम होता है डिजायरेबिलिटी फैक्टर्स, ठीक है। तो देखिए बहुत सिंपल है, फॉर्मूला आप जरूर लिख के आइए एग्जाम में किसी भी चीज़ का। देखिए फॉर्मूला लिखने के भी मार्क्स होते हैं, तो अगर कैलकुलेशन गलत अभी हो गई तो एटलीस्ट आपको फॉर्मूले के मार्क्स तो मिलेंगे ना। PV of inflow upon PV of outflows. तो देखिए फर्स्ट प्रोजेक्ट में इनफ्लो का पीवी है 650, आउटफ्लो था 550, ठीक है, तो 1.18 आया। फिर नेक्स्ट में था 95,000, यहाँ है 75,000, 95 बाय 75। फिर यहाँ आया 1 करोड़ 20,000 और यहाँ था 1 करोड़ 30,000। तो ये आपका आया। तो आपने तीनों के पीआई निकाल लिए। जितना हायर पीआई होगा किसी प्रोजेक्ट का वो उतना अच्छा होगा हमारे लिए, बट ऑब्वियस है, ठीक है। फटाफट इसको नोट डाउन करिए। नोट डाउन क्या करना है, आप खुद ही इस क्वेश्चन को करिए। चलिए अब स्टार्ट करने जा रहे हैं इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न। बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट और एनपीवी के बाद सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे क्वेश्चन capital budgeting में पूछा जाता है, ठीक है। देखिए अभी तक आप हमारे साथ capital budgeting कर चुके हैं और लगभग आपका मोटा मोटा जो पार्ट है वो ओवर हो चुका है। और आपको ये भी बता दूं कि ये सबसे मुश्किल चैप्टर आप कर रहे हैं Financial Management का, और अगर आपको ये आसान लग रहा है तो आप सोचिए एफएम में है ही क्या। सच बता रहा हूँ आपको बात, मतलब बहुत सिंपल कोर्स है हमारे एफएम का, कुछ भी इसके अंदर टेक्निकल नहीं है। आप थोड़ी सी भी मेहनत करेंगे ना, 60 में से 45 मार्क्स तो हर बच्चे का जन्म सिद्ध अधिकार है इसके अंदर, आप समझ जाइए। तो चलिए आइए शुरू करते हैं इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न। देखिए इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न होता क्या है। अभी तक आपने जितने भी क्वेश्चन किए सब में रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन होता था जिसकी हेल्प से आप एनपीवी निकालते थे। यस और नो, पक्का कुछ गलत तो नहीं बोल रहा मैं? लेकिन यहां पर आपको रेट ऑफ रिटर्न ही निकालना है और आपको निकालना है यहाँ पे एक्चुअल रेट ऑफ रिटर्न। अभी तक आपने क्या किया, क्वेश्चन में आपको इनफ्लो की इंफॉर्मेशन होती थी, क्वेश्चन में आपको आउटफ्लो की इंफॉर्मेशन होती थी, आपको एक इंटरेस्ट रेट या required rate of return given होता था, यस और नो, और उससे आप जो है निकालते थे एनपीवी, आप देखते थे प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करना है या नहीं। यहां आपको एक रेट ऑफ रिटर्न निकालना है सो that कि आपका जो एनपीवी है वो जीरो होगा। मतलब सर जी हाँ, आपको वो रेट ऑफ रिटर्न निकालना है जिससे present value of inflow present value of outflow के इक्विवेलेंट आए।
यहां पर हमारा ये टारगेट है, क्या निकालना है ध्यान से देखिए, रेट ऑफ रिटर्न। कौन सा rate of return? From which present value of inflow will be equal to present value of outflow. एक ऐसा रेट निकालो जिससे इनफ्लो और आउटफ्लो जो है दोनों की प्रेजेंट वैल्यू जब हम निकालें तो वो एक दूसरे के इक्वल आ जाएं, और जब इन एक दूसरे के इक्वल आ जाएंगी तो इसका मतलब एनपीवी जो है जीरो होगा या प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स जो है वो किसके इक्वल होगा, वन के। In simple words, if PV factors are computed from such rate of return, then present value of inflow किसके इक्वल आएगा, present value of outflow के, और इसका मतलब एनपीवी जीरो होगा और प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स जो है वो किसके इक्वल होगा, वन के होगा। तो इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न पे थ्योरी आती है कई बार दो नंबर की कि होता क्या है। तो सिंपल, एक ऐसा रेट ऑफ रिटर्न जहां प्रेजेंट, उससे अगर हम प्रेजेंट वैल्यू इनफ्लो और आउटफ्लो की निकालेंगे तो वो इक्वल आएंगी, और क्योंकि वो इक्वल आएंगी तो एनपीवी वहां जीरो आएगा और पीआई किसके इक्वल होगा, वन के इक्वल होगा। समझ में आई बात? श्योर, क्लियर है पक्का? आप वीडियो यहाँ स्टॉप करिए, इसको एक बार नोट डाउन करिए, फिर एक छोटी सी नीचे एक्सरसाइज आप लोगों के लिए दी है उसको हम करेंगे। पहले आप इसको नोट डाउन करिए फास्ट। चलिए अब ये एक्सरसाइज देखते हैं। ये second most important theory question है जो एग्जाम में आता है। देखिए, अगर क्वेश्चन में इनफ्लो गिवन है, आउटफ्लो गिवन है, required rate of return given है और आप एनपीवी निकालते हैं तो एनपीवी या तो जीरो आएगा या पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा, यस और नो। अब अगर एनपीवी जीरो आया, इसका मतलब क्या है कि जो भी interest rate, required rate of return question में गिवन था वही आपका आईआरआर है, यस और नो। क्योंकि देखो आईआरआर के अंदर हम निकालते क्या है, वो रेट ऑफ रिटर्न जिससे पीवी ऑफ इनफ्लो इक्वल है पीवी ऑफ आउटफ्लो के, और जब ये दोनों इक्वल आएंगे तो एनपीवी जीरो आएगा। तो बड़ा सिंपल है कि अगर एनपीवी आपने निकाला from required rate of return और वो आपका जीरो आ रहा है, एनपीवी जो है वो आपका क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, तो आपका जो आईआरआर है वो किसके इक्विवेलेंट होगा, जो भी आपका रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है। इसमें तो आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि अगर एनपीवी आपका जीरो आ रहा है, जो भी आपको इंटरेस्ट रेट गिवन है वही आपका क्या है क्वेश्चन में आईआरआर है। इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन कई बार एग्जाम में दो नंबर का, इनफैक्ट एक बार तीन नंबर का भी ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड। लेकिन दिमाग आपको लगाना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट नहीं समझोगे, रटने की कोशिश करोगे तो फंस जाओगे। आईआरआर का मीनिंग समझ में आ गया तो उसके बाद आपको ये भी समझ में आ गया, कोई इसमें दिक्कत नहीं। बट सपोज कि आपका जो एनपीवी है वो पॉजिटिव आ रहा है, वो क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। आपने निकाला जो भी रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न था उससे present value of inflow, present value of outflow, और आपका एनपीवी आ गया पॉजिटिव।
यस और नो? तो अगर आपका NPV required rate of return से पॉजिटिव आ गया तो आप देखेंगे कि आपका आईआरआर जो है उससे ज्यादा है। भाई आपका रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न था 10%, ठीक है, और एनपीवी आ गया पॉजिटिव, मतलब कहीं ना कहीं जो रिटर्न है वो 10% से ज्यादा है, तभी तो वो पॉजिटिव आया। भाई पॉजिटिव आने का मतलब क्या है? पॉजिटिव आने का मतलब है प्रोजेक्ट से एक्चुअल रिटर्न 10% से ज्यादा है, तभी एनपीवी पॉजिटिव है। तो मतलब जो एक्चुअल रिटर्न है आईआरआर, आईआरआर का दूसरा नाम भी होता है एक एक्चुअल रेट ऑफ रिटर्न। देखिए सारी बात एक बार में नहीं बता सकते आपको, रीजन बीइंग आप कंफ्यूज हो जाएंगे, और जहां जहां मैं हिंदी में लिखता हूं आप कोशिश करिए आप भी लिखें, रीजन बीइंग वो जरूरी है एफएम को समझने के लिए। तो इसका मतलब एनपीवी अगर पॉजिटिव आ रहा है तो आईआरआर आपका आपके रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न से ज़्यादा होगा, मतलब आईआरआर 12 हो, 14 हो, 16 हो, वो अभी हम निकालना सीखेंगे, लेकिन वो ज़्यादा होगा। समझ में आती है बात? पक्का? श्योर? आगे बात करते हैं। तो अगर हल्का सा भी डाउट है तो वीडियो एक बार यहाँ दोबारा देख लो, क्योंकि सावधानी हटी दुर्घटना घटी, इसीलिए बड़े ध्यान से एक एक चीज समझिए। चलिए, अब अगर एनपीवी नेगेटिव आ गया, इसका मतलब जो आपका रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है, एक्चुअल रिटर्न जो है उससे कम है, तभी एनपीवी नेगेटिव आया। तो अगर NPV required rate of return से नेगेटिव आ जाता है, इसका मतलब आईआरआर जो है वो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न से कम होगा। समझ में आई बात? श्योर। बहुत इंपॉर्टेंट पेज थ्योरी का आपके सामने है, बड़े ध्यान से इस पेज को एकदम दिमाग में बैठा हुआ होना चाहिए। क्वेश्चन करने में भी बहुत यूजफुल होगा, as well as straight forward जो थ्योरी के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं उसके लिए भी यूजफुल होगा। सारी चीजें एकदम तरीके से नोट डाउन करनी है, प्रॉपर नोट्स आपको बनाने हैं। चलिए बच्चों एक एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज हमारे पास एक प्रोजेक्ट है जिसमें आउटफ्लोज होंगे 2 लाख रुपए के, ठीक है, और इनफ्लो होंगे 1 टू 5 ईयर्स में 70,000 per year. And let us assume required rate of return is 10%। तो देखो बहुत सिंपल है, अब तो आप मास्टर आदमी बन चुके हो। अगर हर साल के इनफ्लो सेम होते हैं तो उसका तरीका क्या होता है कि जो भी इनफ्लो है उसे आप मल्टीप्लाई करते हैं सम ऑफ पीवी फैक्टर से, यस और नो। तो हमने वही किया, present value of cash inflow 70,000 multiply by 3.791। 3.791 क्या है ये एक तरह से, this is your basically sum of PV factor of 1 to 5 years.
ठीक है, तो ये आपका कितना आ गया 2,65,370। अब इसके बाद अगर आप देखें तो आउटफ्लो कितने हैं 2 लाख रुपए के, तो 265,370 माइनस 2 लाख, तो ये आ गया आपका एनपीवी 65,370। सर ये तो आपने एनपीवी निकालना सिखा दिया, लेकिन हम तो आईआरआर निकालना सीखना चाहते थे। देखिए एनपीवी से ही आप आईआरआर निकालना सीखेंगे, बड़े आराम से रिलैक्स हो जाइए। देखिए ये आपने एक बड़ा सिंपल सा एग्जांपल देखा जिसमें हमने एनपीवी सीखा। अब आईआरआर कैसे निकलता है इसी क्वेश्चन को जरा समझने की कोशिश करते हैं। देखो तीन स्टेप्स हैं, बहुत सिंपल, और आपने मेरे साथ दो क्वेश्चन इन तीन स्टेप्स पे प्रैक्टिस कर लिए ना, आप आईआरआर में अपने फाइनल लेवल तक कंफ्यूज नहीं होगे। और आपको मैं बता दूं यही topic as it is final में भी है, तो बड़े ध्यान से एक चीज समझनी है आपको। Step 1, find NPV from any rate such that NPV is equals to positive. मतलब आपको जैसे यहां पर आपने रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न 10% लिया बेटा, ठीक है, तो आपने देखा एनपीवी क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, यस और नो। तो कोई भी ऐसा रेट ऑफ रिटर्न आप लो, कोई भी रेट जो आपका मन करे, एनी रेट, देख रहे हो आप, कोई उसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं है, जो आपका मन करे आप वो लें। तो कोई भी आप ऐसा रेट लें जिससे आपका एनपीवी पॉजिटिव आ जाए। तो सर हमने यहाँ 10% लिया था, उससे कर सकते हैं, जी हाँ 10 से कर सकते हैं, आप 9 से कर सकते हैं, 8 से कर सकते हैं। देखिए एक बात ध्यान रखिए, अगर 10% से पॉजिटिव आ रहा है ना, तो उससे नीचे के जितने रेट होंगे सबसे पॉजिटिव आएगा, और ऊपर के रेट से जो है वो क्या होता चला जाएगा, रिड्यूस होता चला जाएगा। एक फंडामेंटल फिलॉसफी है कि अगर आपने कोई पर्टिकुलर रेट लिया तो उससे अगर आगे का रेट लेंगे, ठीक है, तो एनपीवी जो है वो कम होता चला जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर उससे आप कोई भी पीछे का रेट लेंगे तो आपका जो है एनपीवी बढ़ता चला जाएगा, प्लस होता चला जाएगा। समझ में आई बात? या माइनस होगा और वहां पे क्या होगा, प्लस, कोई भी पर्टिकुलर रेट से। तो अगर आपने 10% लिया है, आप 10% से ऊपर का रेट लेंगे कोई भी, तो आप देखेंगे एनपीवी आपका कम होता चला जाएगा। लेकिन अगर उससे नीचे का कोई रेट लेंगे तो आप देखेंगे एनपीवी और बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो आपको कोई भी ऐसा रेट लेना है जिससे एनपीवी पॉजिटिव है। 10% तो था ही हमारे पास, फिर भी मैंने आप लोगों के लिए इनफ्लो 8% से निकाल लिए। ऐसे ही क्या 10 नहीं ले सकते थे? ले सकते थे, किसने मना किया? उससे भी एनपीवी पॉजिटिव आ रहा था। Just to be safer side कि आपको कंफ्यूजन ना हो किसी प्रकार का। तो 70,000 मल्टीप्लाई बाय 3.993, ये क्या है? Again sum of PV factor at the rate of 8% 1 to 5 years. देखिए अगर कैलकुलेशन में एक आधा डेसिमल इधर उधर आ रहा हो तो प्लीज़ उसे आप एडजस्ट करिएगा, इतनी चलती है दिक्कत। तो 70,000 मल्टीप्लाई बाय 3.993 कितना आ गया, 279,510। और अगर आपने एनपीवी निकाला तो वो पॉजिटिव आ गया 79510। तो रेट कोई भी हो, doesn't matter at all, but should result in positive NPV. बड़े आराम से, कोई फास्ट फॉरवर्ड करके वीडियो नहीं देखनी। I know मैं स्लो पढ़ा रहा हूँ, रीजन बीइंग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हल्का सा पेस अप कर दूंगा ना तो आप लोगों को दिक्कत हो जाएगी। तो please try to understand my problem. Step 2, वही स्टेप रिपीट करना है, find NPV from any rate such that इस बार एनपीवी जो है वो नेगेटिव आना चाहिए। क्या आना चाहिए? नेगेटिव, जो पहले पॉजिटिव आ रहा था। तो मैंने देखा यार पॉजिटिव 79,510 है, ऊपर का रेट ट्राई करते हैं। तो देखो ऊपर आप जहां मर्जी ट्राई करो, 10% के गैप पे, 15% के गैप पे ट्राई करो, ज़्यादा बेटर है। तो मैंने सीधे 25% लिया। सर 25 ही क्यों लिया? अरे मेरे बेटे 24 ले ले, 26 ले ले, 28 ले ले, 30 ले ले, वो आपके ऊपर है, मैं उस चीज़ को कुछ कह ही नहीं रहा। 20 ले लो आप, अगर आपका मन करता है, 21 ले लो, जो आपका मन करे आप वो लो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो PV of inflow at the rate of 25%, 2.68928, ये क्या है? Sum of PV factor at the rate of 25% for 1 to 5 years, ठीक है। तो ये आ गया आपका 1,88,250। एनपीवी आपने निकाला, वो क्या आ गया? नेगेटिव। तो आपने देखा हमने एक ऐसा रेट लिया जिससे एनपीवी पॉजिटिव आ रहा था, एक ऐसा रेट लिया जिससे नेगेटिव आ रहा था। कोई भी रेट हो सकता है, डजेंट मैटर एट ऑल। समझ में आ गया। स्टेप 3 उसका फॉर्मूला है, बड़े ध्यान से एकदम, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। कैसे है? आपको पहले वो रेट लेना है जिससे एनपीवी पॉजिटिव आ रहा था, rate from which NPV is positive. तो वो रेट क्या था? 8% था, यस और नो। इसके बाद present value of inflow from lower rate, LR का मतलब क्या है यहाँ पर? जो आपने लोअर रेट लिया उससे जो इनफ्लो की प्रेजेंट वैल्यू आई, इनफ्लो की प्रेजेंट वैल्यू कितनी आई बेटा? 2,79,510, यस और नो। और देखो वही चीज नीचे लिख देनी है आपको आंख बंद करके, माइनस माइनस, ये देखो PV of inflow from lower rate. फिर कॉस्ट ऑफ असेट कितना था भैया? 2 लाख रुपए। प्रोजेक्ट में 2 लाख रुपए लग रहे हैं ना बेटा, आप देखिए, यस और नो। इसके बाद PV of inflow from HR, HR का मतलब ह्यूमन रिसोर्स मत समझ लेना, हाँ तुम सीए वाले बच्चे हो ना, हायर रेट, कॉमर्स वाले बच्चों की सबसे बड़ी दिक्कत है हायर रेट। तो हायर रेट क्या है? 188250, ठीक है।
One eight eight two five zero multiply by difference in rate, आठ परसेंट और पंद्रह सॉरी पच्चीस परसेंट और आठ परसेंट के बीच का जो डिफरेंस है वो आपको यहाँ पे लिखना है। ये आपका फॉर्मूला है, बहुत सिंपल। आप देखिए आठ percent, this this cut cut cut, टक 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 टक, ये आपका one point fourteen point eight आया, तो ये आ गया ट्वेंटी टू पॉइंट एट परसेंट, ठीक है। और देखिए कभी भी ये एक्यूरेट नहीं होता कि आप सोचे एकदम डेसिमल टू डेसिमल आ रहा है, ऐसा नहीं है। एक्चुअली आप आठ से पच्चीस के बीच में ले रहे हो, कोई दस परसेंट से चौबीस परसेंट का गैप लेगा, कोई ग्यारह से तेईस का गैप लेगा, तो वो थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है, तो उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इतना जो है आपके एग्जाम में चलेगा, ठीक है। तो बहुत सिंपल तरीका आपको आईआरआर निकालने का बताया, ऑल्टरनेटिव वे हाउस भी हैं, बट आप इसको फॉलो करिए, that's a best method to compute the IRR. अभी इस पे हम एक दो क्वेश्चन और अच्छे अच्छे प्रैक्टिस करेंगे, लेकिन तब तक आप जो है ये जो आपके सामने सारा का सारा इसको बहुत अच्छे से जो है वो नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। और एक बार इसको रिवाइज करिएगा, उसके बाद एक दो क्वेश्चन इसके ऊपर और अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं। तो ये था हमारा टॉपिक आईआरआर। चलिए आगे देखते हैं। Calculate the internal rate of return of an investment of rupees one lakh thirty six thousand which yields the following cash inflow. बड़ा आसान है यार, कोई दिक्कत ही नहीं है। ये आपका आउटफ्लो गिवन है, ये आपको इनफ्लो गिवन है। तीन स्टेप बताए थे, बताओ। पहला स्टेप, आपको ऐसा रेट लेना है जिससे एनपीवी पॉजिटिव है, फिर एक ऐसा रेट लेना है जिससे एनपीवी नेगेटिव है, और एक फॉर्मूला लगा लें। अब रैंडम बेसिस पे आप कोई भी रेट ले लो। Present value of inflow at the rate of eight percent. अब आप कहोगे सर एट परसेंट क्यों? तो देखो मेरे ना, वो तो मैं सच्ची राज की बात बताता हूँ, मेरा बर्थ डेट जो है ना उसका टोटल आठ आता है, तो इसलिए मैं आठ आठ बार बार ले रहा हूँ, ठीक है। तो अब देखो zero three zero two one nine nine two, this is my date of birth. So if you will do it total five ten eleven twenty one plus five twenty six comes out to be eight. शायद इसलिए मैं बार बार आठ ले रहा हूँ, चलो लीव इट। नाउ अब ध्यान से देखिए, ईयर है आपके, कैश इनफ्लोज आपके गिवन है। आपने क्या किया, आठ परसेंट से प्रेजेंट वैल्यू निकाल ली इनफ्लो की। आपको आता ही है इनफ्लो, ईयर्स पीवी फैक्टर लेंगे आठ परसेंट से, पीवी ये आपका आ गया, ठीक है। आपको खुद करना है, जस्ट मैं आपको हिंट दे रहा हूँ। एनपीवी आपने निकाला, देखा एनपीवी जो है वो पॉजिटिव आ रहा है, यस और नो। तो पहला काम तो हो गया। देखो हो सकता है पहले वाले में नेगेटिव आ जाए, तो अगर सपोज आठ परसेंट से वो नेगेटिव आ जाता तो हम कुछ नहीं करते। अभी हमने फंडामेंटल फिलोसफी देखी है कि जो भी आपने रेट लिया है उसके ऊपर का रेट लोगे एनपीवी कम होता चला जाएगा, उससे नीचे का रेट लोगे एनपीवी ज़्यादा होता चला जाएगा। तो अब यहाँ पॉजिटिव आ गया ना, तो हम क्या करेंगे, हम जो है इसके ऊपर का रेट लेना शुरू करेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें अब नेगेटिव लेना है, येस और नो। तो सपोज मैं 15% ले लेता हूँ, ठीक है, 15% से चेक करता हूँ, 1 2 3 4 5 इनफ्लोस, 15% से पीवी फैक्टर, प्रेजेंट वैल्यू आ गए। हमने देखा एनपीवी जो है वो क्या आ रहा है, नेगेटिव, तो पॉजिटिव भी आ गया, नेगेटिव भी आ गया। अब देखो आईआरआर निकालना है आपको। अब मैंने एक बदतमीजी करी, यहाँ पे फॉर्मूला नहीं लिखा, आप मत करके आना ये, नहीं तो नंबर कट जाएंगे। फॉर्मूला जरूर लिखना है आईआरआर निकालने से पहले। क्या फॉर्मूला है याद है, अभी बताया था, rate from which NPV is positive plus PV of inflow from lower rate, from lower rate cost of asset, PV of inflow from higher rate into difference in rate, yes और नो। तो फॉर्मूला आपको जरूर लिखना है, ठीक है। तो लोअर रेट था 8%, अब इससे PV of inflow 145370 lower rate से यही थी, कॉस्ट ऑफ असेट, और यहाँ पे हायर रेट से जो पीवी ऑफ इनफ्लो है यहाँ डिफरेंस इन रेट। चलिए फॉर्मूला भी लिख दिया आपका। तो डिफरेंस इन रेट कितना था, 15 और 8 7 एंड दिस, तो ये आपने किया तो 10.92% आपका जो है वो आईआरआर आ गया। अब सर 815 ही लेना जरूरी है? बिल्कुल भी नहीं, आप जो है 10-15 भी ले सकते हैं, 12-8 भी ले सकते हैं, जो आपका मन करे। आंसर जो है वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे फ्लक्चुएट होगा, अदरवाइज मेन आंसर जो है जैसे 10 आ रहा है तो बात की डेसिमल ही चेंज होगी, उससे पहले की चीज़ें इफेक्ट हुई, इसके रेयर चांसेस, ठीक है। तो क्वेश्चन अपने आप ट्राई करिएगा, सॉल्यूशन आपको बता दिए, कहीं फंसेंगे तभी सॉल्यूशन देखिएगा, अदरवाइज आपको सॉल्यूशन नहीं देखना। चलिए एक अच्छा क्वेश्चन है हमारे पास आईआर निकालने का। Company proposes to install a machine having a capital cost of 3,60,000। The life of the machine is 5 years, 5 साल उसकी लाइफ है, and its salvage value at the end of the life is nil, और उसकी जो साल्वेज वैल्यू है, residual value at the end of life, वो निल है। Machine will produce the net operating income after depreciation of 68,000 per annum. जो उससे नेट ऑपरेटिंग इनकम आएगी आफ्टर डेप्रिसिएशन लिखा हुआ है, देखिए आप देख पा रहे हैं साफ साफ लिखा हुआ है आफ्टर डेप्रिसिएशन, वो आएगी 68,000। The company's tax rate is 45%, NPV आपको गिवन है। देखिए कभी भी आपको अगर नेट ऑपरेटिंग इनकम क्वेश्चन में गिवन है, आप बड़े ध्यान से समझिए। अब इसमें तो साफ लिख लिया आफ्टर डेप्रिसिएशन, कुछ नहीं लिखा हो, मतलब आफ्टर डेप्रिसिएशन है, क्लियर है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, लेकिन टैक्स के बारे में कुछ नहीं लिखा। तो आप ये एज्यूम करेंगे कि इट इज बिफोर टैक्स, ये जो है अभी टैक्स देने से पहले। समझ में आई बात? श्योर, आपको हमेशा यही अपनी अजम्पशन लेनी है।
क्योंकि आपको यहाँ कंफ्यूजन हो सकता है कि नेट ऑपरेटिंग इनकम है, आफ्टर डेप्रिसिएशन लिखा हुआ है अड़सठ हजार, ठीक है, टैक्स माइनस हुआ या नहीं हुआ, तो आपको यही मानना है अगर क्वेश्चन में नहीं लिखा हुआ कुछ कि इट इज बिफोर टैक्स। तो देखिए बड़ा सिंपल है, तीन लाख साठ हजार रुपये लाइफ है, पाँच तीन लाख साठ हजार रुपये कॉस्ट और पाँच साल उसकी लाइफ है, तो three lakh sixty divide by five depreciation कितना आ गया, सेवेंटी टू थाउजेंड। अब net operating income after depreciation हमें गिवन थी सिक्सटी एट थाउजेंड। हम क्या मानेंगे, इट इज बिफोर टैक्स, तो टैक्स हमने माइनस किया, ठीक है। उसके बाद ये आपका क्या गया, operating income after tax, yes और no, operating income after tax, ठीक है। अब हम इसमें क्या करते हैं बताओ, very good, depreciation add on करते हैं ताकि हम कैश इनफ्लो निकाल सकें, ये बात आपको अच्छे से पता है। तो वन जीरो नाइन फोर हंड्रेड आपके कैश इनफ्लोज आ गए। उसने आपसे पूछा है आईआरआर, क्वेश्चन में खास बात क्या है, डिस्काउंटिंग रेट्स उसने आपको बता दिए और उनका सम ऑफ पीवी फैक्टर भी जो है उसने आपको बता दिया। देख रहे हैं आप, तो आपकी मेहनत आधी हो गई। वन जीरो नाइन फोर हंड्रेड आपको कैश इनफ्लोज गिवन है, तो आप क्या करो, देखो बड़ा सिंपल है, सबसे लोअर रेट को उठा लो, PV of inflows at the rate of fourteen percent, one zero nine four hundred, three point four three है सम ऑफ पीवी फैक्टर, थ्री सेवन फाइव टू फोर टू आ रहा है प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो, जबकि कॉस्ट क्या थी थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। तो अगर आप एनपीवी निकालेंगे तो दैट विल बी वन फाइव टू फोर टू। अब देखो इतना स्टेप आप स्किप कर सकते हो क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन चार नंबर तक आएगा, तो ये नहीं कि आपको पूरा लिख के दिखाना जरूरी है। आप सीधे three sixty, three seven five two four two minus three sixty आपने एनपीवी सीधा लिख दिया फिफ्टीन टू फोर टू। समझ में आई बात? अब आप फिफ्टीन पे ट्राई करो, सिक्सटीन पे करो, सेवनटीन, एटीन, ये रैंडम बेसिस पे आपको सिलेक्ट करना है कि आप कौन सा करना चाहते हो। मैं बच्चों को एडवाइस देता हूँ कि एक छोड़ के ट्राई करो हमेशा, अगर आपको चार पांच ऐसे रेट दे रखे हैं। सबसे पहले लोअर रेट ले लिया, फिर एक छोड़ के ट्राई करेंगे आप सिक्सटीन पर, फिफ्टीन भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, सेवनटीन, एटीन जिस मर्जी से करिए। ऐसा नहीं है कि आपने सर सिक्सटीन क्यों लिया, it's completely on random basis. तो one zero nine four hundred, three point two seven उसका सम ऑफ पीवी फैक्टर, तो ये आ गया three five seven seven three eight. अब कॉस्ट था थ्री सिक्सटी, एनपीवी निकालेंगे, क्या आ गया आपका नेगेटिव आ गया, ठीक है। तो एक पॉजिटिव आ गया, एक नेगेटिव आ गया। यहाँ पर पूरा का पूरा आपने फॉर्मूला आईआरआर का जरूर लिखना है जब भी आप आईआरआर निकालेंगे, ठीक है। उसका फॉर्मूला जरूर लिखना है, क्या है, rate from which NPV is positive, तो वो रेट था आपका फोर्टीन परसेंट। पीवी ऑफ इनफ्लो उससे कितना था थ्री सेवन फाइव टू फोर टू, यहाँ पे भी three seven five four two four two. फिर अगर आप देखेंगे तो कॉस्ट ऑफ असेट जो है वो कितना है, तीन लाख साठ हज़ार रुपये। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो PV of inflows from the higher rate that is three five seven seven three eight, और डिफरेंस इन रेट यहाँ पे सिक्सटीन माइनस फोर्टीन कितना है टू। तो when you will calculate it will come out to be fifteen point seven four.
आप 1417 से भी निकाल सकते हैं, 1418 से भी, जो हमारा आंसर है वो डिफर करेगा, लेकिन इट विल बी ओके, कोई इसमें गलत नहीं माना जाएगा, ठीक है। लेकिन जो खास बात है आपने इस क्वेश्चन में सीखी, अगर नेट ऑपरेटिंग इनकम क्वेश्चन में आपको गिवन है और कुछ भी मेंशन नहीं है तो assume it is before tax, अगर टैक्स रेट आपको क्वेश्चन में स्पेसिफिकली गिवन है, समझ में आई बात। और जब भी ऐसे डिस्काउंटिंग फैक्टर गिवन हो कुछ कंप्यूट नहीं करना, इसी को यूज करना है। सबसे पहले ये ले लो और फिर एक छोड़ के एक आप ट्राई कर सकते हैं, समझ में आई बात। क्वेश्चन खुद ट्राई करिएगा, कहीं फंसे तभी सॉल्यूशन देखना है, अदरवाइज आपको खुद ही करना है। चलिए आइए, suppose there are two projects A and B are under consideration, the cash inflows associated with these projects are as follow. Year 0, देखिए जब भी ब्रैकेट में दिख रहा होता है इसका मतलब होता है कि ये आपको आउटफ्लो गिवन है, ठीक है, और जो ब्रैकेट में नहीं है वो सारे इनफ्लोज हैं। दो अलग अलग प्रोजेक्ट हैं, आप दो अलग अलग क्वेश्चन समझिए, सीधी सी बात। आपको क्या निकालना है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 10%, which project should be accepted as per NPV method and IRR method. देखिए ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में 8 से 12 नंबर के बीच में आ जाते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द फैक्ट एग्जामिनर पेपर को लेंदी बनाना चाहता है या नहीं। तो एनपीवी तो आपको देखो बहुत अच्छे से आता है और आईआरआर भी आपको बहुत अच्छे से आता है। जस्ट एक बार ओवरव्यू दे रहा हूँ, आप फटाफट इसे देखिए और उसके बाद खुद करिएगा। और बेटर तो आपको यही एडवाइस दूंगा, आप प्रोजेक्ट ए का एनपीवी निकालिए, आईआरआर खुद निकालिए और ऐसे ही बी का निकालिए, ठीक है, खुद निकालने की कोशिश करिए। चलिए project A, PV of inflows at the rate of 10%, ठीक है, तो ईयर 1 2 3 इनफ्लो गिवन है 50 60 40, पीवी फैक्टर आप निकालेंगे, प्रेजेंट वैल्यू आ गई तो आपने एनपीवी निकाल लिया। यस और नो, श्योर, कोई दिक्कत इसमें? प्रोजेक्ट बी में भी पीवी फैक्टर आप लेंगे 10% वाले, ठीक है, प्रेजेंट वैल्यू आ गई, this is present value of inflows. उसके बाद आपने क्या निकाल लिया, एनपीवी, ठीक है। अब उसने पूछा है which project should be accepted, advice जरूर लिखनी। तो देखिए लिखने का तरीका आपको यहाँ पर आना चाहिए। अगर आप देखें एनपीवी यहाँ भी पॉजिटिव और यहाँ भी पॉजिटिव है, दोनों ही प्रोजेक्ट हमारे लिए फेवरेबल है, लेकिन हम प्रोजेक्ट बी को प्रेफरेंस देंगे क्योंकि उसकी कंपैरेटिवली एनपीवी ज़्यादा आ रही है। तो लिखने कैसी एडवाइस, इसके लिए क्वेश्चन आपको करवाया जा रहा है। दो NPV of both the projects are positive but NPV of project B is higher, therefore we should accept project B. बच्चे क्या करते हैं एग्जाम में सिर्फ लिख के आ जाते हैं कि since the NPV of project B is higher therefore it should be accepted. No, the proper answer is though NPV of both the projects are positive but NPV of project B is higher, therefore we should accept project B. So this is the advice that you will give to the management की कौन सा प्रोजेक्ट उन्हें एक्सेप्ट करना है। कोई दिक्कत इसमें? श्योर। आप यहाँ तक एक बार करिए, उसके बाद आईआरआर क्या बोलते हैं आप उसे देखेंगे कैसे निकालना है। फटाफट करिए, फास्ट। चलिए अब देखते हैं आईआरआर। आईआरआर के लिए देखो हमने 10% से निकाला प्रोजेक्ट ए में तो पॉजिटिव आया, यस और नो।
तो let me try with the higher rate. तो computation of IRR project A 15% से हमने निकाल के देखा, year 1 2 3 inflows, PV factor, present value, तो ये कितना आ गया 115180। जबकि अगर आप देखें कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट जो है वो कितनी है, 1 लाख। तो जब हमने 15% से भी निकाला तो जो एनपीवी है हमारा, यू कैन क्लियरली सी कि वो अभी भी जो है हमारा पॉजिटिव आ रहा है, रैंडम बेसिस पे नेगेटिव नहीं आया। चलो कुछ नहीं होता, और हायर रेट लेते हैं, 20% पे ट्राई करते हैं। ईयर इनफ्लोज, पीवी फैक्टर, ठीक है, इसके बाद प्रेजेंट वैल्यू ये, फिर हमने देखा एनपीवी जो है वो पॉजिटिव आ रहा है। देखिए कई बार ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में फंस जाते हैं। अब 10 पे भी पॉजिटिव है, 15 पे भी पॉजिटिव है, 20 पे भी पॉजिटिव है, लेकिन आप देखिए कम होता जा रहा है। 15 180 था, फिर 6420 था। चलिए 25 पे ट्राई करते हैं। 25 पे ट्राई किया, 1 2 3 inflows, PV factor, present value, NPV आपका आ गया माइनस वन वन टू जीरो आ गया, हाँ या ना, श्योर। अब बड़े ध्यान से देखो, 25 पे एक जो है वो क्या आया है, 25% पे एनपीवी जो है वो नेगेटिव आया। उससे नीचे आपने रेट लिए 20%, 15%, सब पे पॉजिटिव था। तो आप कैसे भी निकालो, आप लोअर में 20 को ले लो, देखो 20% लोअर ले लिया, 20% से अगर देखें तो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो कितनी आ रही थी, 106420, यस और नो, 106420 कॉस्ट ऑफ द असेट, और यहाँ पर जो आपने हायर रेट लिया है उससे जो एनपी पीवी ऑफ इनफ्लो आ रहा है और डिफरेंस इन रेट, यही फॉर्मूला होता है ना, यस और नो, फॉर्मूला जरूर लिखना है। ये देखिए यहाँ लिख दिया rate from which NPV is positive, PV of inflow from lower rate, lower rate minus cost of asset minus PV of inflow from higher rate multiply by difference. तो वही चीज़ यहाँ पुट करी, आप सब कुछ आईआर निकाला, कम्स आउट टू बी 24.26%। देखिए ये तो मैंने लिया 20 और 25 को, अगर आप 15 और 25 को भी लेते हैं ना, इसमें आपको उससे भी करके दिखाते हैं। सपोज हमने 15 ले लिया लोअर रेट में, क्योंकि उससे भी पॉजिटिव आ रहा था 15%। अब उससे अगर आप पीवी ऑफ इन्फ्लो निकालें तो कितनी आ रही थी, 115180। बाकी तो सब कुछ वही रहेगा, कॉस्ट ऑफ असेट और जिससे नेगेटिव आ रहा था, और अब इस बार जो डिफरेंस है वो 10% हो जाएगा, 15 माइनस 25, ये सुनो। तो ये आपका अगर आप देखें तो कितना आ रहा है, देखो 24.31। तो मोर और लेस आंसर जो है वो सेम ही आते हैं, थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है। आप कुछ भी ले लो, अल्टीमेटली आप इससे फॉर्मूले से करते हो, मोर और लेस आंसर जो है आपका सेम आएगा। बस मेन फंडामेंटल जो है वो आपको ध्यान रखना है। और कई बार ऐसा हो सकता है कि आप हायर रेट लें और वो भी पॉजिटिव आ जाए, तो घबराने की जरूरत नहीं है, आप उससे नेक्स्ट हायर रेट ट्राई करिए। समझ में बात, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं। तो ये था आपका प्रोजेक्ट ए का, समझ में आया। इसको आप फटाफट नोट करिए और आई विल सजेस्ट यू कि प्रोजेक्ट भी आप खुद ट्राई करें, कर लो भाई।
ठीक है, चलिए कर लिया आपने प्रोजेक्ट भी खुद, देखते हैं। तो देखिए आपने 20% से निकाला, 1 2 3 पीवी फैक्टर या किसी भी रेट से आपने निकाला हो, तो अब देखिए वहाँ पर आपका जो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट था वो 3 लाख था। तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पे जो आपका एनपीवी है 306280 माइनस 3 लाख पॉजिटिव आ रहा है 6280। फिर 25% से ट्राई किया तब जाके वो आपका जो है नेगेटिव आ रहा है। ठीक है, तो आप 2025 का डिफरेंस लेके कर लीजिए, सेम फॉर्मूला। ठीक है, तो ये 21.46 आ गया। अब देखिए आईआरआर अगर आप देखें तो प्रोजेक्ट ए का है 24.36 और बी का है 21.46। तो on the basis of IRR आप किसको ऑप्ट करेंगे, प्रोजेक्ट ए को। आप एनपीवी बेसिस पे गए तो आपने एडवाइस किया प्रोजेक्ट बी, आईआरआर बेसिस पे गए आपने एडवाइस किया प्रोजेक्ट ए। देखिए आंसर्स अलग अलग आ सकते हैं, एडवाइस अलग अलग जा सकती है। मोस्ट फेवरेबल टेक्निक जो होती है वो एनपीवी होती है। जो मेन सजेशन ऑप्ट किया जाता है वो हमेशा एनपीवी टेक्निक का किया जाता है, आईआरआर को सेकेंडरी रखा जाता है। तो अगर एक कॉन्फ्लिक्टिंग रिजल्ट आ रहे हैं दोनों टेक्निक से तो मैनेजमेंट एनपीवी टेक्निक जो है उसको फॉलो करती है। जस्ट आपकी नॉलेज के लिए आपको बताया। एक क्वेश्चन और प्रैक्टिस करते हैं एनपीवी आईआरआर का कंबाइन, उसके बाद हमारा पूरा जो एनपीवी आईआरआर एकदम सुपर स्ट्रांग हो जाएगा और इसके साथ 90% चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा। Suppose MVA Limited is considering two projects A and B for investment. The cash flows are this. Project A में आउटफ्लो है और सिर्फ एक ही ईयर में इनफ्लो है 7.5 लाख का। तो ये तो सिंपल ही है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 12% एनपीवी से और आईआरआर से बताना है। Project A, present value of cash inflow at the rate of 12%, 12% से आपने किया इसे, ठीक है, पॉइंट है ये। आउटफ्लोज हैं 5 लाख के, तो आपने एनपीवी निकाल ली 1,69,750। प्रोजेक्ट ए में तो बहुत सिंपल है, यस और नो। सेम वे प्रोजेक्ट बी में 5 लाख का आउटफ्लो है, इनफ्लोज हैं 2 लाख 2 लाख 7 लाख, ठीक है। पीवी फैक्टर लिया आपने, यहाँ पे ना आप जरूर लिख दें एट द रेट ऑफ 12% या यहाँ पे लिख दें रेट 12%, ठीक है, या तो यहीं लिख दें PV factor at the rate of 12% या यहाँ, ये जरूर लिख के आना है। प्रेजेंट वैल्यू आ गई, ठीक है, this is present value of inflows. इसके बाद एनपीवी आपने निकाला, इसका भी आप फॉर्मूला लिख सकते हैं, present value of inflows minus present value of outflows. Actually मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है एफएम, देखो इसलिए फॉर्मूले पे हाथ ही नहीं चलता।
इनफ्लो माइनस आउटफ्लो, तो ये 336,400 आपका आ गया। अब अगेन दोनों प्रोजेक्ट से एनपीवी पॉजिटिव है, बट प्रोजेक्ट बी की हायर है, तो वी विल एडवाइस कि प्रोजेक्ट बी एक्सेप्ट होना चाहिए। सेम क्वेश्चन है एकदम। अब आपको आईआरआर निकालना है, तो आइए आईआरआर निकालते हैं प्रोजेक्ट ए का। हमने लिया, देखो 12 से हमने देखा पॉजिटिव आ रहा था, तो हमने सीधे अपर रेट ट्राई मारा कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है 1,69,750, 25% ट्राई मारा सीधे। वो 25% से ट्राई किया, 6 लाख आ रहा है, जबकि आउटफ्लो प्रोजेक्ट से 5 लाख है। जैसा ना तो एनपीवी क्या हो गया पॉजिटिव। भाई एनपीवी अगर देखो 6 लाख इनफ्लो है और आउटफ्लो सिर्फ 5 लाख है पीवी उसका, तो 1 लाख हुआ ना, तो पॉजिटिव है यार। अभी भी बहुत हाई फिगर है। आप देखो यहाँ 12 पे था 1,69,750, यहाँ 12 से मैंने सीधे डबल रेट कर दिया तब भी 1 लाख पॉजिटिव आ रहा है। और हायर रेट ट्राई किया मैंने, 40% लिया सीधे 535,500, अभी भी एनपीवी पॉजिटिव आ रहा है। भाई 5 लाख आउटफ्लो है, present value of inflow 5,35,500 है। यस और नो? श्योर। चल भाई और हायर रेट ट्राई मारते हैं, सीधे मारा 50%, 50% पे आया ही 5 लाख। पीवी ऑफ इनफ्लो जो है वो आया कितना, 5 लाख। अब एनपीवी आप निकालोगे अगर, पीवी ऑफ इनफ्लो है 5 लाख, पीवी ऑफ आउटफ्लो है 5 लाख, तो क्या आएगा, 0 आएगा। तो कोई आईआरआर निकालने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपको पता है जब एनपीवी 0 होगा जहां पर, वही आपका आईआरआर होगा। सबसे पहले थ्योरी क्वेश्चन में बताया था कि आईआरआर क्या है, वो रेट ऑफ रिटर्न जहां एनपीवी 0 हो जाए। आपने तो इनफ्लो निकाला 50% से, वहीं एनपीवी 0 आ गया, तो आपका आईआरआर भी कितना आएगा, 50% आएगा। कुछ निकालने की जरूरत नहीं है। ऐसे सिंपल क्वेश्चनों में एग्जाम में फंसा देता है वो कई बार, इसलिए क्वेश्चन करवाया जा रहा है। भैया याद करो क्या बताया था सबसे पहले, आईआरआर की डेफिनेशन याद करो आप लोग। देखो, if PV factors are computed from such rate of return, then PV of inflow is equals to outflow, this NPV 0 और PI is equals to 1. या आपको बताया था NPV from required rate of return is 0, then IRR is equals to required rate of return. याद आया? तो अब आपको यहाँ पर सोचने वाली बात ही नहीं है कोई। जब आपका पीवी ऑफ कैश इनफ्लो आपने निकाला, एनपीवी आपका नील आ गया, तो वही आपका आईआरआर, आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है। सेम वे प्रोजेक्ट बी का। अब देखिए प्रोजेक्ट बी में भी यही था, 12% से कितना पॉजिटिव है, 3,36,400। तो सीधे हमने हायर रेट 40% ट्राई किया, 40% ट्राई किया। जब हमने, अब देखो बड़े ध्यान से समझना, जब हमने 40% ट्राई किया, 3 डिजिट वाला लिया, तो प्रेजेंट वैल्यू ये आ रही है, ध्यान से समझना जरा। Year one inflows PV factor at the rate of forty percent ये आ रहा है। तो यहाँ पर क्या हुआ, जब इतना हमने किया ना तो four lakh ninety nine six hundred आ रहा है, जबकि प्रोजेक्ट से जो आउटफ्लो है बेटा वो पाँच लाख है। तो ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। एनपीवी आप क्या होता है, PV of inflow minus PV of outflow, है या ना। तो यहाँ पर क्या हुआ, जब ये फोर नाइन नाइन सिक्स हंड्रेड आया माइनस दिस पाँच लाख, तो सिर्फ चार सौ रुपये नेगेटिव आ रहा था। तो उसने मेरे दिमाग में एक ना पॉइंट डाल दिया कि भैया इतना डिफरेंस तो सिर्फ डेसिमल्स की वजह से आ जाता है, इतने बड़ी वैल्यूज में डेसिमल्स की वजह से तीन सौ चार सौ का डिफरेंस आ जाता है। तो instead of taking the three digit what I did, मैंने छः डिजिट्स लिए, छः डिजिट्स पे ट्राई मारा। जब छः डिजिट्स पे ट्राई मारा और पीवी निकाली तो वो पूरी पाँच लाख रुपए आ गई। और आप देखो इस केस के अंदर अगर आप एनपीवी निकालोगे तो this will be five lakh minus five lakh and this will be exactly what, zero. देखिए यही स्मार्टनेस है जो आपको समझनी है एफएम के अंदर। आपने जब तीन वाले पे एक नॉर्मल जो ट्रेडिशनल तरीका है हमारा उससे किया तो सिर्फ चार सौ का डिफरेंस आ रहा है। तो यार ठीक है, आप आईआरआर निकाल सकते हैं, ऐसे नहीं है कि आप पच्चीस और चालीस का रेट लेके कि आईआरआर नहीं निकाल सकते, निकाल सकते हैं, नेगेटिव आ रहा है। लेकिन अगर थोड़ी सी आप स्मार्टनेस समझें कि चार सौ रुपये का डिफरेंस तीन सौ चार सौ का तो वैसे ही आ जाता है। I tried it on six digits and when I tried it, आप देखो सिंपली पाँच लाख आ गया, एनपीवी जीरो हो गया, वही आपका क्या बन गया आईआरआर। और मेरे पास डाउट करने के लिए इसलिए भी था क्योंकि प्रोजेक्ट ए में भी ऐसा हुआ था, तो क्या पता प्रोजेक्ट बी भी ऐसा हो। समझ में आई बात, क्लियर है? देखिए दोनों प्रेजेंटेशन आपको इसीलिए दिए हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। यहाँ चार सौ नेगेटिव आ रहा है, आप चाहते हैं नहीं मैं तो बारह चालीस का रेट यूज़ करूँ, पच्चीस चालीस का रेट यूज़ करूँ, तीस चालीस का ये रेट करें, मेरे को निकालना है, निकाल लो आप, ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। लेकिन एक स्मार्ट एडवाइस जो है आपको वो दे दी गई। समझ में आई बात? तो ये था आपका आईआरआर और एनपीवी, एक अच्छा क्वेश्चन। इसके साथ आपकी पूरी sufficient practice present value, NPV, IRR की होती है। यहाँ तक एक बार capital budgeting अच्छे से रिवाइज कर लीजिए क्योंकि नाइन्टी परसेंट जो कंटेंट है इस चैप्टर का ओवर हो चुका है।